Hello everyone, yes this is Sovind sir. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से सेशन में। सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि पहले फटाफट जुड़ जाओ और अपने दोस्तों, मित्रों, यारों के साथ में, कॉलेज के ग्रुप में, जहां पर भी हो सके इसे फटाफट शेयर कर दो, क्योंकि होने वाला ये बहुत खास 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 सेशन। जी हाँ, मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए मार्च 2023 का live डिस्कशन। तो हमारा ये जो board paper, जो क्वेश्चन का जो बच्चा हमने सीरीज स्टार्ट किया है आपके लिए, वो यहां पर लेकर आया हूं। और सर आज इस और टाइम पर क्यों आ गए, फेस्टिवल के दिन क्यों आ गए सर? यस, ऐसे बहुत सारे बच्चे परेशान होंगे। तो पहले तो बता दूं कि यार आज मकर संक्रांति है, तो सारे बच्चों को मेरी तरफ से तहे दिल से मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका जो दिन है बहुत ही फ्रूटफुल हो, बहुत ही मज़ेदार हो, और आप बोलते ना कि जो आप प्लान कर रहे हो, जो आप सोच रहे हो, जो आपके सपने वो जरूर पूरे हो, ये दिल से दुआ है। यस, देखो क्या होने वाला बच्चा कि वेडनेसडे के दिन मैं आ, शाम को छः बजे अवेलेबल नहीं रहूँगा, ठीक है। तो मुझे लेक्चर ब्लैंक नहीं डालना था कि यार कुछ भी हो जाए पेपर का डिस्कशन रुकना नहीं चाहिए, इसीलिए मैंने आज प्लान कर लिया कि एक काम करते हैं, हम आज ले लेते हैं, और वेडनेसडे के दिन शायद से आपको आ, कुछ अदर सब्जेक्ट जो रहेंगे, मैथ्स या फिजिक्स में से कोई भी आ, जो टीचर अवेलेबल रहेंगे वो आपको एक्स्ट्रा ले लेंगे वहाँ पर, ठीक है। तो क्या आप तैयार हो? क्या आप तैयार हो? जल्दी से बोल दो, क्या आप तैयार हो? टॉपर रिकॉर्डेड बैच और टॉपर प्रो बैच में क्या डिफरेंस है? टॉपर रिकॉर्डेड जो अभी अवेलेबल है बच्चा, वो लास्ट ईयर का टॉपर रिकॉर्डेड है। नया एक टॉपर रिकॉर्डेड कह सकते हैं, बहुत जल्दी आने वाला है, जो इस साल के लिए रहेगा, तो वो आप ले सकते हो। थोड़ी सी मिनिमम प्राइस हो जाएगी आपके लिए compare to toppers pro batch, ठीक है। और डिफरेंस बहुत सिंपल है यार, एक live चलता है पूरा का पूरा और एक रिकॉर्डेड होता है। यस, जल्दी से जुड़ जाइए फटाफट, अपने दोस्तों मित्रों यारों को बता दो कि भाई आज छुट्टी के दिन बहुत खास चीज होने वाली है, और वो चीज है कि पूरा का पूरा एम बोलते हैं ना कि पूरा का पूरा 2023 के क्वेश्चन जो है, specially section A section B में खत्म करूंगा आज के सेशन में, ताकि जो गुरुवार का जो मेरा रेगुलर लेक्चर होता है उसमें मैं बचा हुआ सी और डी कंप्लीट कर सकूं, ठीक है। तैयार है? चलिए तो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं गणपति बप्पा मोरिया के नाम से। बहुत जबरदस्त होने वाला ये सेशन। अगर जो बच्चा स्टार्टिंग से बैठ लेगा तो मैं गारंटी दे सकता हूं कि आपको board paper में कॉन्फिडेंस आ जाएगा। यस कि यार मुझे चीजें समझ में आ रही, कैसे लिखना है आंसर, क्या पॉसिबल आंसर होता है या क्या क्वेश्चंस आते हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं, वो सारी चीजें आपको धीरे धीरे दिखने लगेंगी। चलिए शुरू करते हैं board paper मार्च 2023।
ये रहा आपके सामने maharashtra board का मार्च 2023 का Chemistry का पेपर है। बेसिक इंस्ट्रक्शन इस तरह से होते हैं जो 2023 में आया था इंस्ट्रक्शन। क्वेश्चन नंबर ए जो होगा वन, दस क्वेश्चन मल्टीपल होंगे। क्वेश्चन नंबर टू में आठ क्वेश्चन वेरी शॉर्ट आंसर होंगे, तो अठारह मार्क का विदाउट ऑप्शन वाला होगा, पूरा अटेम्प्ट करना होगा। जबकि सेक्शन टू की बात करेंगे, तीन से लेकर चौदह तक बारह क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, जिसमें से आठ अटेम्प्ट करने होंगे। और सेक्शन नंबर थ्री में पंद्रह से छब्बीस क्वेश्चन होंगे, बारह क्वेश्चन होंगे टोटल, उसमें से आठ अटेम्प्ट करना है, थ्री मार्क का ईच होगा। और सत्ताईस से इकतीस में पांच क्वेश्चन टोटल होंगे, जिसमें से आपको तीन अटेम्प्ट करने होंगे, ये पांच, चार मार्क वाला क्वेश्चन होता है। यस, चलिए सर, और कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है क्या? बेसिक इन्फॉर्मेशन इस बार आर का वैल्यू दिया था, एन ए का वैल्यू दिया था, और एफ जो होता है हमारा, आ, बोल सकते हैं फैराडे का जो वैल्यू होता है nine six five double zero coulomb, वो भी आपको इस बार दिया गया था। चलिए शुरू करते हैं मार्च 2023 का जो पेपर है उसका डिस्कशन। तो मार्च, मार्च 2023 ये हम लेने जा रहे हैं। ये रहा आपके सामने सेक्शन नंबर ए, बहुत प्यारा क्वेश्चन। सेक्शन ए, टॉपर वाले बोलेंगे सर इस समय हम इससे खेल रहे हैं, हम पढ़ नहीं रहे हैं, इन सब कंसेप्ट से हम खेल रहे हैं इस समय। यस है कि नहीं? तो देख लो जल्दी से, select and write the correct answer. आपको सिर्फ करेक्ट आंसर लिखना है, इस बात का ध्यान देना। For the following multiple choice question of the, uh, type of question. तो ये बोला एक the relation between radius of sphere and edge length in body centred cubic lattice is given by the formula. तो आपको सिर्फ क्या करना है बच्चा, जो करेक्ट आंसर है वो सही मायने में लिखना है। यहां पर मैं दिखा दूं आपको करेक्ट आंसर क्या होगा, देख लो जरा, देख लो, थोड़ा सा छोटा करता हूं ताकि आपको चीजें सही से समझ में आ जाए कहां से कैसे लिखना होता है। देख लो यहां पर। तो सर इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, what will be the right answer. आप यहां पर आंसर करके क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर क्या है वो देखना है। तो आपको मैं बता दूं कि राइट आंसर जो होता है वो सी होता है। C is the totally correct answer. यहां पर ऐसे सी लिखना होगा और साथ में उसका राइट आंसर क्या है वो भी स्पेसिफाई करना होगा। ये हो गया आपके लिए परफेक्ट आंसर। समझ में आया? ये हो गया परफेक्ट आंसर। एक मार्क आपको इसके ऊपर मिल जाएंगे विदाउट एनी डाउट, कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से आपको एक मार्क यहां पर आपका बन जाएगा। समझ में आया बच्चा? कोई कंफ्यूजन कहीं पर भी? चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ओ भाई ये क्वेश्चन नहीं, ये तो हंगामा लग रहा है सर। एक मार्क का एमसीक्यू बोल के दो मार्क का क्वेश्चन न्यूमेरिकल पूछ दिया सर, ये तो गलत बात है सर, हमारे साथ धोखा हुआ है सर हमारे साथ बिल्कुल। चलिए देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करेंगे। बोला है the pH of a weak mono acidic base is 11.2, तो OH का कॉन्सेंट्रेशन बताओ भाई।
लेवल का क्वेश्चन है, लेवल का क्वेश्चन है, क्योंकि भले ही एक मार्क का क्वेश्चन है, आप कहीं से कॉपी करके आंसर लिख दो, right, that is different case, but ये सही मायने में दो मार्क का क्वेश्चन तो है। कैसे करेंगे चलो देखते हैं। गिवन डेटा और ये सब इतना ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। यहाँ पर मैं आंसर लिख देता हूँ और जो आंसर आएगा हम बाद में देखेंगे। पहले इसको सॉल्व करता हूँ कि ये कैसे सॉल्व किया जाएगा। अगर इसको हम सॉल्व करने के लिए आगे बढ़ेंगे तो कैसे सॉल्व करेंगे, क्या इसका तरीका होगा सॉल्व करने का, वो देखते हैं जरा। ठीक है, तैयार है सब लोग? यस सर, एकदम तैयार मोड में है, वी आर एकदम रेडी पोजीशन में है। देख लो यहाँ पर सबसे पहले मुझे बोला गया है पीएच आपको दिया गया है। पीएच कितना दिया है? PH of this weak monoacidic basic, मतलब ये बेस है, उसका पीएच 11.2 है। तो मैं काम करता हूँ, इसका पीओएच निकाल लेता हूँ। तो पीओएच कैसे निकालेंगे? जल्दबाजी में गड़बड़ नहीं करना है। 14 11.2 ये आ जाएगा 8, यहाँ पर 3, 3 में से गया 1 तो 2, यहाँ आ जाएगा 2.8। पीओएच कितना आ गया? 14 माइनस 11.2, मतलब आंसर आ गया 2.8। अब इसका OH पूछा है, तो हमको पता है कि OH निकालने के लिए क्या करना होगा। जनरली मुझे फॉर्मूला मालूम है कि POH जो होता है minus log to the base ten OH minus होता है। एक काम करते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा चीज़ों को घुमा लेते हैं, कुछ ऐसा कर लेते हैं, ये माइनस को वहाँ शिफ्ट करते हैं, ये बन जाएगा माइनस पी ओ एच। क्या सब लोग समझ पा रहे हैं अच्छे से? बिल्कुल समझ पा रहे हैं सर, बिल्कुल समझ पा रहे हैं। अब क्या करेंगे, माइनस टू पॉइंट एट आ गया। आपको पता होगा कि जब ऐसा कभी भी कुछ आएगा तो आपको इस तरह से लिखना होता है, इसको स्प्लिट करना होता है और प्लस वन माइनस वन करना होता है। जब भी आपको ओ एच या एच प्लस की वैल्यू पूछेंगे तो आपको ये पैटर्न फॉलो करना है। अब क्या आएगा, minus two minus one will be minus three और प्लस वन और zero point eight will be plus zero point two. तो फिलहाल मुझे आंसर मिल गया थ्री बार पॉइंट टू, ये मिल गया मुझे लॉग के साथ पूरा वैल्यू मिल गया है। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इसका एंटीलॉग लेना पड़ेगा। जब हम एंटीलॉग लेंगे तो ये इस तरह से देखो, टेन का पावर माइनस थ्री तो आने वाला है, ये कंफर्म है। टेन का पावर माइनस थ्री कहाँ दिख रहा है बच्चा? ए और सी में दिख रहा है, तो ए और सी में से एक आंसर होगा। बट आगे बोला है जीरो पॉइंट टू, अब हमने पढ़ा हुआ है कि जीरो पॉइंट टू मतलब आप सोचो जरा एंटीलॉग में जीरो पॉइंट टू का एंटीलॉग कितना होगा। अब ये आपको लॉग टेबल से ही पता चलेगा, ये आपको लॉग टेबल से ही पता चलेगा कि जीरो पॉइंट टू का एंटीलॉग कितना होता है। फिलहाल मुझे मालूम है जीरो पॉइंट टू का एंटीलॉग वन पॉइंट फाइव होता है, तो वन पॉइंट फाइव इंटू टेन का पावर माइनस थ्री मतलब ये वन पॉइंट फाइव एट फाइव होगा। तो one point five eight five into ten का पावर माइनस थ्री। ये हमारा आ गया कंप्लीट आंसर। अगर ये सॉल्व करने के लिए बोलता तो हमको यूनिट भी लिखना पड़ता, बट अभी फिलहाल सॉल्व पे फोकस नहीं किया है तो कोई दिक्कत नहीं, यूनिट लिखो ना लिखो उससे फर्क पड़ेगा नहीं, ठीक है। बट यूनिट क्या होगा आप यहाँ पे देख सकते हैं, मोल पर डेसीमीटर क्यूब, because it's a concentration. तो राइट आंसर क्या हो गया बच्चा, जरा देख लो। यहाँ पे राइट आंसर आएगा ए। अब स्मॉल ए तो स्मॉल ए लिखो, कैपिटल ए तो कैपिटल ए लिखो, जैसा एग्जाम में दिया रहेगा वैसा ही लिखना। 1.585 इंटू टेन का power minus three mole decimetre minus three. क्या ये क्वेश्चन पूरा का पूरा समझ में आ गया? एक मार्क का क्वेश्चन एकदम धमाका हो गया, बोलो मजा आ रहा है देख के, ऐसा लग रहा है वाह क्या क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन और चमचमाता हुआ और मुस्कुराता हुआ, which of the following correctly represent integrated rate law equation for first order reaction in gas phase. Gas phase में याद है पिया पिया टू पिया टू पिया रे पिया, याद है कि भूल गए? पिया पिया मतलब क्या सर, क्या बोलना चाह रहे हो, सोच लो जरा। Two P I minus P ऐसा इक्वेशन कहां दिख रहा है, वही आपका आंसर हो जाएगा। Two P I minus P, पिया पिया आया था कि नहीं? Two P I minus P, पहले में क्या है भाई, पी आई माइनस पी नहीं, two P I minus P. Sir B answer सही लग रहा है क्योंकि इसका हमने पढ़ते समय क्या था भाई, पिया पिया, टू पी आई मतलब पिया पिया, याद है याद है याद है याद है, बिल्कुल याद है। चलेगा, तो आंसर में बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा यहां पर, जिसका यहां पर फॉर्मूला बनेगा K equal to two point three zero three divide by T into log to the base ten P I minus two P I minus P. बहुत प्यारा आंसर है भाई, बहुत प्यारा आंसर है। ये देख लो, इस तरह से हमारा प्यारा आंसर आ गया। चलेगा, कोई कंफ्यूजन चेक करते चलो, नंबर बी जैसा दिया वैसा ही। Next, the spin only magnetic moment for M N two plus is, बोलो आपका फेवरेट क्वेश्चन। मैग्नेटिक मोमेंट कभी भी आने दो सर, कभी भी आने दो मैग्नेटिक मोमेंट, अरे मजा ही आ जाता है देख के। देख लेते हैं पहले इसको सॉल्व करने की कोशिश कर लेते हैं कैसे सॉल्व करेंगे, इजी है। अब एम एन टू प्लस बोला है, जनरली एम एन का नंबर होता है ट्वेंटी फाइव, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा argon three D five four S two. But sir यहां पर एम एन टू प्लस बोल दिया है, अच्छा टू प्लस बोल दिया है, कोई बात नहीं, आर्गन थ्री डी फाइव कर देंगे, मतलब एन इक्वल टू फाइव आ जाएगा, तो आंसर फाइव पॉइंट समथिंग आ जाएगा।
Mu equal to N N plus two root के अंदर ये आ गया five five plus two solve करेंगे तो रूट थर्टी फाइव आ रहा है which is equal to five point nine B M. हमको ये तो समझ में आ गया कि हमारा जो राइट राइट आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पर। आंसर लिखो इस तरह से, नंबर बी लिख के उसका जो राइट आंसर है five nine one six B M, जो दिया वो लिख दो, खत्म, काम तमाम, ज़्यादा टेंशन लेने का नहीं। समझ में आया बच्चा? Yes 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 sir log निकालना सिखाओ ना Chemistry के प्लीज। बहुत सिंपल है बच्चा, आप यूट्यूब पे जाके टाइप करो log table by Dinesh sir, भाई वो आधे घंटे का वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल देगा लॉग के मामले में। मैं फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ वहाँ भटकोगे मजबूत टाइम पास होगा आपका, कुछ होने वाला नहीं है। सही जगह पे सही चीज़ करोगे तो बढ़िया से आपको समझ में आएगा। एक ही वीडियो देखो, क्लीन नीट वीडियो देखो, ताकि आपका समय बच जाए और सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो जाए। यस, और लॉग बुक लेकर बैठो जब वीडियो देखने बैठो तो, ताकि जो सर बोले तो समझ में आए कि हाँ यार किसको बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक, किसको बोलते हैं मेंटेसा, किस तरह से इसको सॉल्व किया जाता है, वो सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी, है कि नहीं? यस, कोई दिक्कत, कोई डाउट, मजा आ गया? चलिए आगे बढ़ते। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, the correct formula of a complex having IUPAC name tetra amine dibromo platinum four bromide. चलिए बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। मतलब ये आईयूपैक आपको दिया गया है और आपसे सामने से पूछ रहे हैं कि चलो इसका स्ट्रक्चर बताओ क्या होगा। देखो टेट्रा अमाइन का मतलब है कि एन एच थ्री चार बार, एक एक चीज को समझो पहले। डायब्रोमो का मतलब है बी आर टू दो बार, प्लेटिनम का मतलब है प्लेटिनम होना चाहिए बाय डिफॉल्ट, इतना तो बाय डिफॉल्ट होगा। फिर बोला है ब्रोमाइड होना चाहिए बाहर, ब्रोमाइड ले लो, ये हो गया राइट आंसर। लेकिन सर यहाँ पर फोर लिखा हुआ है, ये फोर ने हमको थोड़ा सा और मजबूर कर दिया सोचने के लिए। देखो यहाँ पर बी आर माइनस टू है, मतलब माइनस वन होता है, minus one into two minus two, N S three तो जीरो होता है। अब ये बी आर माइनस वन है इक्वल टू जीरो। अगर मैं ऐसे सॉल्व करता हूँ पी टी को तो मैं ऑब्जर्व कर पा रहा हूँ कि इस हिसाब से पीटी हमारा सिर्फ प्लस थ्री दिख रहा है, जबकि हमको जो क्वेश्चन में दिया है वहां पर प्लस फोर दिया हुआ है। मतलब सर अंदर के पार्ट में कोई दिक्कत नहीं है, ब्रोमाइड को हमको क्या करना पड़ेगा, ट्वाइस करना पड़ेगा। समझ में आया? तो इसका मतलब कि सर अगर मुझे ब्रोमाइड को ट्वाइस कर लेता हूं, ये सेम चीज कुछ ऐसी बन जाएगी। देखो ये सेम चीज कुछ ऐसी बन जाएगी, दिख रहा है, दिख रहा है? आगे का तो पता ही आपको क्या होगा। तो हमारा पीटी जो है परफेक्ट प्लस फोर आएगा और ये एज पर द क्वेश्चन भी मैच होगा। मतलब सर इसका जो आंसर होगा जहां पर बी आर टू बाहर टू होगा वही आंसर होगा। ये हो सकता है बिल्कुल सही, लेकिन सर अंदर भी टू होना चाहिए। अच्छा ये ए नहीं होगा, फिर कौन सा आंसर होगा? परफेक्ट आंसर है नंबर सी। नंबर सी एकदम सही आंसर है, पूरा लिखना होगा आपको। P T B R two है, एन एच थ्री फोर टाइम्स है और फिर बी आर टू है। This will be the totally correct answer. समझ में आया बच्चा? मजा आ रहा है? कोई दिक्कत, कोई डाउट किसी को भी? यस बच्चे, सुमित खड़े, पता है मेरे भाई आप हमारे बैच के बच्चे हो। यस जल्दी से देख लो, कोई दिक्कत है तो बोलो। मजा आ रहा है एकदम, फुल धमाल हो रहा है, अलग लेवल का धमाल हो रहा है सर। द अलाइलिक हलाइड, आपको पहचानना है अलाइलिक हलाइड कौन है अमंग द फॉलोइंग। क्या कंडीशन था अलाइलिक हलाइड का? क्या कंडीशन था अलाइलिक हलाइड का? सोचो। <coughs> देखो मैं आपको पहले समझा देता हूं कि भाई अलाइलिक हलाइड का क्या कंडीशन था। तो अलाइलिक हलाइड में कार्बन का नेचर कैसा होना चाहिए? एस पी थ्री होना चाहिए, उसके ऊपर एक्स रहेगा और उसके बाद कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होना चाहिए, राइट। ये कंडीशन था बच्चा। फिर से देखो, एस पी थ्री होना चाहिए but next to carbon carbon double bond, मतलब कुछ ऐसा नेचर अगर हो गया तो हम बोलेंगे अलाइलिक है, बिकॉज ये एस पी थ्री है और कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड भी है। तो ऐसा नेचर मुझे दिखाई दे रहा है। ए बी, ए में तो नहीं दिखाई दे रहा, सिंगल बॉन्ड है सब जगह। बी में विनाइलिक हो गया, सी में एरोमेटिक दिख रहा है, डी में सही दिख रहा है मुझे, डी वाला एकदम सही लग रहा है कि भाई डी में है, एस पी थ्री भी है, देखो एस पी थ्री भी है और कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड भी है। तो इसका जो राइट आंसर होगा इस तरह से लिखने का आंसर, और इसमें डी आंसर है तो ऐसे डी लिख दो और उसके बाद यहाँ पे लिख दो C H two C H C H two X, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Number D is the totally correct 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 answer. Easy हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाह भाई वाह, क्या मजेदार क्वेश्चन है ये, मजा आ गया देख के। The product of the following reaction, मतलब कि C H three C H double bond C H C H two C H O, उसमें लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड मिला दिया। अगर हम अल्डिहाइड में लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड मिलाते हैं या हाइड्रोजनेशन करते हैं, एच टू मिलाते हैं निकल के प्रेजेंस में, ये तो कंफर्म है कि अल्डिहाइड बन जाएगा अल्कोहल। लेकिन जब एच टू मिलाएंगे तो ये डबल बॉन्ड भी सिंगल बॉन्ड बन जाता है। लेकिन यहाँ पर जब लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड मिलाएंगे तो अल्डिहाइड अल्कोहल तो बनेगा, लेकिन डबल बॉन्ड को कोई टच नहीं करेगा। ये हमारा कंडीशन होता था अगर आपने चैप्टर को पढ़ा होगा तो। तो सर यहाँ पर चैप्टर के हिसाब से अगर मैं जाऊं तो आप मुझे ये कहना चाह रहे हो कि जो डबल बॉन्ड है उसको कोई टच नहीं कर सकता। नहीं ये हो नहीं सकता। देखो यहाँ पर, देखो जरा, देखो जरा, ये है, इसमें मिला दिया lithium aluminium hydride, yes sir, H three O plus के रूप में इस कंडीशन के साथ में, तो हमारा जो आंसर बन जाएगा C H three C H double bond C H two, last वाला बंदा C H two O H बन जाएगा। ये राइट आंसर होना चाहिए। हमारे पास जो आंसर है जरा देखते हैं कि इसमें आंसर सही से कौन सा मैच कर रहा है। ऐसा आंसर कौन सा है जिसमें डबल बॉन्ड भी है, अल्कोहल भी है। पहला वाला तो रॉन्ग हो गया, दूसरा वाला सही लग रहा है, बट एक दो तीन चार पाँच कार्बन, एक दो तीन चार पाँच कार्बन, ये दूसरा वाला ज़्यादा एक्यूरेट लग रहा है। तीसरे वाले में एसिड, चौथे वाले में एसिड, मतलब राइट आंसर हो गया नंबर बी। नंबर बी यहाँ पर एकदम सही आंसर है, C H three C H double bond C H C H two C H two O H. अरे याद है कि नहीं, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड बहुत महंगीला होता था, बहुत महंगा होता था, खर्चीला, कुछ याद आया? एक्सपेंसिव भाई, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड खरीदने में तुम्हारा घर जाएगा, याद रखना इस बात को, ठीक है। मालूम पड़ा तुम रिएक्शन करने बैठे, मम्मी आज मैं घर बेच के लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड खरीदने वाला हूं, घर को गिरवी रखना पड़ेगा रिएक्शन करने के लिए, तो ऐसा मत करना, ठीक है। चलो कोई दिक्कत, सबको समझ में आ रहा है क्या हो रहा है? अगला क्वेश्चन देख लो, और चमचमाता हुआ, ओ भाई अब ये क्वेश्चन अगर सही से देखा जाए ना, टेक्स्ट बुक में कहीं नहीं है, जाके तुम कोई भी लेवल के टेक्स्ट बुक पढ़ लो, ये रिएक्शन है ही नहीं टेक्स्ट बुक में, मतलब बुक में ना रिफर कर दिया है। अल्डिहाइड कीटोन याद है सबको, उसमें ओजोनोलिसिस भी याद है, उसको रिफर कर दिया कि CLASS 11 की बुक को फॉलो करो। और जब आप CLASS 11 की बुक में जाते हो तो वहां पर भी ये रिएक्शन है ही नहीं। ओजोनोलिसिस है, सिंपल ओजोनोलिसिस है, अल्किन में इथिन क्या है, प्रोपिन का है, और बहुत ज्यादा होगा तो आइसोब्यूटिलिन का होगा, इतना ही है, इससे ज्यादा नहीं, इससे ज्यादा नहीं बच्चा, इससे ज्यादा नहीं। अब ये जरा सोचो, ये तो बोला है ओजोनोलिसिस टू कॉमा थ्री डाईमिथाइल पता नहीं but two ene followed by ozonolysis. Sir क्या क्या इतना खतरनाक दिया है सर, ऐसा कैसा करेंगे सर हम लोग, हम मासूम से बच्चे कैसा कर पाएंगे इतने डिफिकल्ट डिफिकल्ट रिएक्शन को। ये कंसेप्ट है बच्चा, जिन्होंने ओजोनोलिसिस को सीखा हुआ ना, तो आपको पता चल गया होगा कि इसको क्या बोला है करने के लिए। पूरा कंसेप्ट जरा पढ़ो, एक दो तीन चार, बीच में बोला है डबल बॉन्ड, फिर एक दो नंबर पे मिथाइल बोला है और तीन नंबर पे मिथाइल बोला है, मतलब ये कुछ ऐसा बोल रहा है। बाकी जगह सिंगल बॉन्ड लगाएंगे, ये बन जाएगा सी एच थ्री, ये भी बन जाएगा सी एच थ्री, ठीक है। रूल को फॉलो करते जाओ, आंसर आप ऑटोमेटिक चल के आएगा। अब इसमें बोला है ओजोनोलिसिस करने के लिए, ये मैंने ओजोनोलिसिस कर दिया। CLASS 11th में आपको सिखाया गया था, इनफैक्ट क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर में भी सिखाया गया है। ये ओ आता है तो इस बॉन्ड को तोड़ देता है और इसके बीच में आता है और दोनों को आपस में जोड़ लेता है, ये कुछ ऐसा बन जाता है। देखो सी एच थ्री, ये तो ऐसा तो होगा ही, यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं, लेकिन इसके बाद ये दोनों को भी आपस में जोड़ना पड़ेगा। ये ओजोनोलिसिस का रूल था, बराबर। अब इसमें हम जिंक मिलाएंगे in presence of H two O, तो हमको पता है कि ये जिंक ऑक्साइड बन के ये बाहर चला जाता है, एक बंदा जिंक ऑक्साइड बन जाता है। सर अब क्या बचेगा? अब देखो क्या बच रहा है, खुद से दिमाग चलाओ, तुम देखो और बताओ क्या बन रहा है। ये क्या बना, ये क्या बना, सोचो। सर ये तो बन गया C H three C double bond O C H three. अरे सर ये तो एसीटोन बन गया, इधर लिख दो कि भाई ये पहला वाला एसीटोन बन गया। दूसरा वाला क्या बन रहा है, C double bond O C H three. अरे सर ये भी एसीटोन बन गया, यहां पे भी लिख दो एसीटोन बन गया, जिंक ऑक्साइड बाहर चला गया। मतलब सर ओवरऑल जो आंसर बन रहा है ना वो एसीटोन ही बन रहा है। क्या बन रहा है ओवरऑल आंसर? सर एसीटोन बन रहा है, तो हमारा राइट आंसर क्या हो गया देख लो। आंसर में हम लिखेंगे सी और आंसर हमारा बन जाएगा एसीटोन। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? मजेदार था कि नहीं ये क्वेश्चन? एकदम लग रहा है धमाका था सर, ये धमाका है कि नहीं बच्चे? भाई वो एग्री कर रहा है कि नहीं बच्चा? फुल धमाका गणेश, बहुत बढ़िया। वैभव बहुत अच्छे, कोई दिक्कत है? अगला question, the glycosidic linkage present in maltose is. Glycosidic linkage जो होता है बच्चा उसमें क्या प्रेजेंट होता है भाई जरा बता दो हमको। सर इसका ट्रिक देखना पड़ेगा, आपके ट्रिक के हिसाब से स्मिथ माइकल लॉर्ड ये करना पड़ेगा। और स्मिथ माइकल लॉर्ड के ट्रिक में हमको पता ही है कुछ ऐसा होता है, देख लो जरा, ये इस तरह से ले लो। अरे ये कहाँ जा रहा है भाई, रुक जाओ जरा, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, जरा हिल गया है, परफेक्ट है, ठीक है। तो जरा ये जरा देख लो इस तरह से, परफेक्ट, यस सर। ये भी जरा देख लो, perfect, most of, yes sir, बिल्कुल सही। चलो देखते हैं, ये बन जाएगा सुक्रोज बोलते हैं इसको हम। स्मिथ माइकल लॉर्ड में ये मेल्टोज है, ये लैक्टोज है, इसमें लेते हैं स्मिथ माइकल लॉर्ड की एक गर्लफ्रेंड है जो बहुत ही गुड गर्ल है, जो जी जी टी में पढ़ती थी, ठीक है।
अब इसका रूल बनाएंगे तो सर ये अल्फा, ये बीटा, ये अल्फा, ये अल्फा, ये बीटा, ये बीटा। अब देखो ये तो कंफर्म है कि मेल्टोज वाले केस में अल्फा ग्लूकोज अल्फा ग्लूकोज आएगा, मतलब अल्फा लिंकेज करेक्ट है। अल्फा लिंकेज कहाँ दिख रहा है? अल्फा कॉमा बीटा गलत, अल्फा और अल्फा, बी और डी का एक आंसर करेक्ट होगा, या तो बी वाला होगा या तो डी वाला होगा। बट वन कॉमा सिक्स होता ही नहीं था कहीं पर, वन कॉमा सिक्स से सीधा ब्रांच में होता है। और ये मेल्टोज क्या है बच्चा आपका, सिर्फ और सिर्फ डाइसेक्राइड है। तो इसमें हम बोलेंगे कि भाई इसमें हम बोलेंगे अल्फा वन कॉमा फोर का लिंकेज आता था, याद आ रहा है? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा, बड़ा प्यारा सा आंसर हो जाएगा। आंसर में number B alpha one comma four glycosidic linkage, alpha one comma four glycosidic linkage correct answer हो जाएगा। मजा आया, मजा आया एकदम। कोई दिक्कत है, कोई डाउट है, क्या बात है। यस राहुल बच्चा अपना आ गया है, प्रॉपर प्रो शौर्य बैच का बच्चा, कॉलेज में भाई धमाका मचाया बच्चे ने। ये सब हिले हुए बच्चे के रिजल्ट से। The monomer of natural rubber is, natural rubber जो है बच्चा उसका मोनोमर क्या है, नेचुरल रबर का मोनोमर क्या है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। बोलो नेचुरल रबर का मोनोमर क्या होता है? सर आइसोप्रीन, बचपन से पढ़ रहे हैं, आदत हो गई अब तो ऐसे आंसर देने की। इधर लिख दो बिना टाइम वेस्ट किए। ये लास्ट क्वेश्चन है, दसवां क्वेश्चन है ये, तो हमारा राइट आंसर आएगा नंबर ए आइसोप्रीन, इसका राइट आंसर है। पहले चेक कर लो एक बार, किसी को कोई कंफ्यूजन है इस पूरे दस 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 एमसीक्यू में। निशा सिंह बोल रही sir smart PDF is very useful, thank you, thank you बच्चे। और जिनको नहीं पता है स्मार्ट पीडीएफ हमने दे दिया है, मतलब पूरा का पूरा बोर्ड का पूरा कंसेप्ट एक पीडीएफ में अवेलेबल करा दिया है। एक पेज में पूरा का पूरा board question, reaction, numerical, important question, पूरा chapter, one shot lecture, detail lecture, महा रिवीजन, सब एक ही पेज के अंदर आ गया है। सर वो पेज कहाँ है, वो मैजिक पेज कहाँ है सर, जल्दी बताओ। हमने ऑल अबाउट Chemistry के ऐप के ऊपर भी डाल के रखा है, फ्री मटेरियल के अंदर हमने eklavya 4.0 में भी टेलीग्राम पे डाल के रखा है। तो प्लीज आप जाइए और ले लीजिए, फटाफट जाइए और ले लीजिए, वो बहुत कीमती पीडीएफ है। आपको अभी शायद उतना इंपॉर्टेंस पता ना चले, जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे आपको लगा सर क्विक रिवीजन न्यूमेरिकल जैसी चीज़ों को करने के लिए ना बहुत हेल्पफुल हो जाएगी। ठीक है, न्यूमेरिकल जो काफ़ी खतरनाक होता है बच्चों के लिए, वो बहुत सिंपल तरीके से वहाँ पे करके दिया है मैंने। अब अब बारी आने वाली है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। अब ये एक एक मार्क वाले क्वेश्चन है बच्चा, ध्यान देना, ये कितने मार्क वाले क्वेश्चन है, एक एक मार्क वाले क्वेश्चन है। तो सर एक एक मार्क वाले क्वेश्चन में क्या बोलना है, बहुत सिंपल है, दिमाग चलाओ आपको समझ में आ जाएगा।
Write the name of the technique used to know geometry of nano particles. मतलब sir green chemistry and nano chemistry chapter निकालना, वहाँ पर अगर आप जाओगे सर शक्ति बैच का लेक्चर है क्या? हाँ बच्चा शिल्पा, शक्ति बैच का लेक्चर एज यूजुअल अपने टाइम पर होगा, मैं शेड्यूल भी कर देता हूँ अभी, ठीक है। तो शक्ति बैच का लेक्चर साढ़े तीन बजे अपने टाइम पर ही होगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। चलेगा? कोई दिक्कत, कोई डाउट? चलिए, write the name of the technique use to know geometry of nano particle. Sir ये कहां पर होगा? मैं टेक्स्ट बुक ढूंढ ढूंढ के पागल हो गया, मुझे ऐसे क्वेश्चन नहीं मिल रहे हैं सर। बच्चा ग्रीन chemistry के अंदर एक बॉक्स दिया, एक टेबल दिया आपको मालूम है, एक ब्लू कलर का टेबल आपको दिया होगा, उसमें बहुत सारी चीज़ें पूछे गए, जैसे क्रिस्टल स्ट्रक्चर पहचानने के लिए क्या मेथड यूज़ करते हैं, ठीक है, फिर उसका ज्योमेट्री निकालने के लिए क्या करते हैं, जैसे एक्सरे डायफ्रैक्शन मेथड हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो वो जो मेथड दिया है आपको, वो आपको आगे एक तो दिया कि किसके लिए यूज़ करते हैं, कौन सा टेस्ट कौन सी चीज़ों को हेल्प करने के लिए करता है, और कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो हम करते हैं या कौन सा मेथड जो हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। और यही यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। क्या क्वेश्चन है? Write the name of, write the name of technique use to. तो इसमें बोलेंगे एक्सरे डिफ्रैक्शन करके हमारा आंसर होता था, तो कंप्लीट आंसर हमको लिखना पड़ेगा यहाँ पर, हालांकि ये वेरी शॉर्ट आंसर है, ठीक है। Write the name of the technique use to know geometry of nano particle, ठीक है। तो आप बोलेंगे the technique use to know, the technique used to know geometry of nanoparticle is X-ray, याद है ना, डिफ्रैक्शन। ये टेक्निक होती थी बच्चे, स्केल से आप इस तरह से कर सकते हो ताकि एग्जामिनर का ध्यान बस इसके ऊपर ही रहे, एक्स्ट्रा कुछ नहीं चाहिए उसको, है कि नहीं, एक्स्ट्रा कुछ उसको नहीं चाहिए। ये आपका आंसर होना चाहिए। कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी? यस, कोई दिक्कत है बच्चा, कोई कंफ्यूजन है कहीं पर भी किसी को भी? चीज़ें एकदम आसान हो गई। अगला क्वेश्चन चमचमाता हुआ आपके लिए, write the name of the product. देखो ये आपसे प्रोडक्ट की डिमांड कर रहे हैं, by action of lithium aluminium hydride ether on acetamide. ऐसे क्वेश्चन में भी लोग गलती करते हैं। लोग क्या करते हैं, सिर्फ रिएक्शन लिखकर आ जाते हैं। इन्होंने आंसर क्या पूछा, क्वेश्चन क्या पूछा, write the name of the product. मतलब आंसर लिखने के बाद भी आप नीचे स्पेसिफाई करो कि नेम ऑफ द प्रोडक्ट ये होने वाला है। देखो कैसे करेंगे। आपके पास क्या है बच्चा, एसिटामाइड। एसिटामाइड कैसा दिखता है बोलो जरा, बोलो एसिटामाइड कैसा दिखता है? C H three C double bond O N H two, सही बात है। इसमें बोला है लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड मिलाने के लिए, ये कुछ ऐसा कर दो, यहाँ पे ले लो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। तब क्या होगा बच्चा, इसका एच इसका ओ, पानी बाहर चला जाएगा और इसका एच इसको आके पूरा करेगा, जिसकी वजह से हमारा आंसर बन जाएगा C H three C H two N H two. समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत? तो दो एच यहाँ पर, दो एच यहाँ पे, चार हो गए, इसको चार से मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये क्या बन जाएगा हमारे लिए, इथाइल अमाइन। तो अब अगर आप इतना ही छोड़ देंगे तो बच्चा कभी कभी क्या होता है कि एग्जामिनर बोलेगा यार प्रोडक्ट कौन सा है, वो तो बच्चे ने बताया ही नहीं, वो तो स्पेसिफाई नहीं किया। तो कभी ऐसा मत करो, आप आगे स्पेसिफाई करो, the product formed, the product formed is ethyl amine. समझ में आया क्या? Product formed is ethyl amine. कौन सा प्रोडक्ट है बच्चा? वो इथाइल अमाइन है। कुछ गया दिमाग में? कोई दिक्कत है? कोई डाउट है? अगर कोई ये बोल रहे हैं कि सर ये मेंडेस रिएक्शन है बच्चा सुमित, तो आप गड़बड़ कर रहे हो। मेंडेस रिडक्शन होता है अल्काइल साइनाइड के लिए। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मेंडेस रिडक्शन जो होता है वो अप्लीकेबल होता है अल्काइल साइनाइड के लिए, इसके लिए नहीं होता है बच्चा, ठीक है। इस बात का ध्यान देना, गड़बड़ कर रहे हो आप लोग, उसको संभालो जरा। अरे दीवानो मुझे संभालो, जल्दी से अगला क्वेश्चन रीड करो फटाफट, धमाका कर दो इस क्वेश्चन में। क्या बोल रहे हैं? Write the structure of the product formed when chlorobenzene is treated with sodium metal in presence of dry ether. क्या है सर ये, क्या है? थियरी नहीं लिखना है, एक ही मार्क का क्वेश्चन है। Write the structure of the product formed when chlorobenzene is treated with. Chlorobenzene बोला है, ये रहा मेरे पास क्लोरोबेंजीन। हमने पढ़ा हुआ है कि जब क्लोरोबेंजीन को हम सोडियम से मिलाएंगे तब ये क्लोरोबेंजीन आपस में दो बार रिएक्शन करेगा, बिकॉज ये फिटिक रिएक्शन जैसा होता है, वर्ट्ज कपलिंग जैसा होता है, बट एरोमेटिक के लिए तो फिटिक बोलेंगे, ठीक है। कोई डाउट है किसी को? चेक करो, चीज़ें एकदम आसान तरीके से जा रही होंगी मेरे ख्याल से, एकदम आराम से समझ में आ रहा होगा क्या बनने वाला है। देख लो, उन्होंने बोला है write the structure of product, सिर्फ नाम से काम नहीं चलेगा, प्रोडक्ट का स्ट्रक्चर बोलना पड़ेगा, मतलब ये रिएक्शन में ये बताना पड़ेगा।
ये हो गया आपके लिए डाइफिनाइल या बाइफिनाइल, जो भी आप बोलो, दोनों एप्लीकेबल हैं। स्ट्रक्चर ऑफ प्रोडक्ट नीचे स्पेसिफाई कर दो, स्ट्रक्चर ऑफ प्रोडक्ट। जो क्वेश्चन पूछा है उसके मीनिंग को बहुत डीपली समझो। बोलो समझ में आया? ये हमारा राइट आंसर हो गया। कोई दिक्कत है, कोई डाउट है किसी को कहीं पर भी चेक करो पहले। कोई ऐसा है जो कंफ्यूज हो रहा है बच्चा? Yes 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 yes. Sania Siddiqui बच्चा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे आएंगे, कौन बोला नहीं आएंगे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे आने वाले हैं। बच्ची बोल रही है sir Sania sir reply, yes. Nikhil बोल रहा है किसी को रिप्लाई नहीं करता है ना भाई। अब यूट्यूब पे अब तुम दस क्वेश्चन पूछेंगे जिसमें से कोई लॉजिक नहीं रहेगा तो क्या ही रिप्लाई कर पाएंगे। यूट्यूब पे बच्चा board paper चल रहा है, इससे कोई डाउट है, इसमें कोई क्वेश्चन में डाउट है तो बोलो, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाला है, जी हाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाला है। सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सोल्यूशन कहाँ मिलेंगे? हमारा जो रेगुलर लेक्चर होता है उसके अंदर आपको मिल जाएंगे, जो हम लेक्चर दिए हैं आपको, ठीक है, आरंभ के अंदर या फिर उसके पहले जो हमने वन शॉट दिया है, एल एम आर सीरीज दिया है, उसी के अंदर उसके आंसर होते हैं, कहीं अलग से आंसर नहीं होते हैं, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं देता हूँ उसी के अंदर उसका आंसर होता है। यस, कोई डाउट और कुछ क्लियर है एकदम? चलिए, write the chemical composition of cryolite. ओ भाई ये क्या है? क्रायोलाइट का केमिकल कंपोजिशन पूछा है। आपको पता है क्रायोलाइट क्या होता है? चैप्टर नंबर सेवन याद करो, याद कर बच्चा, चैप्टर नंबर सेवन में क्या कराया था मैंने? बोला था हमारे पास दो ही कैफ हैं। हमारे पास कितने कैफ हैं? दो कैफ। कौन कौन से सर? एक मोहम्मद कैफ और एक हमारे Dinesh Sir के स्टूडियो में मैथ्स वाले कैफ। क्या बोलती पब्लिक? Dinesh Sir की टीम में जो मैथ्स के कैफ हैं वो सर की बात कर रहा हूं मैं, और दूसरा मोहम्मद कैफ। अरे सर कटरीना कैफ का भूल गए क्या? कटरीना कैफ नहीं रही भाई, कटरीना कौशल बन गई है, ठीक है, उसको लेने का नहीं अभी, समझेगी नहीं? तो सर मतलब हमारा आंसर क्या होने वाला है? तो अगर आप फ्लोरस्पार की बात करते हो, ध्यान से सुनो मैं क्यों बोल रहा हूं ये, क्रायोलाइट में आप कैफ की वर्ड क्यों, कैफ वर्ड की क्यों बा, बात कर रहे हो? क्योंकि हमारे पास ना दो तरह के केमिकल होते थे। एक होता था फ्लोरोस्पार, अगर आपको याद होगा थोड़ा बहुत तो फ्लोरोस्पार इस तरह से, जिसका फॉर्मूला होता था कैफ C A F two CaF two, और इसी के साथ में क्रायोलाइट आता था, जिसके लिए मैंने बोला था एक लड़के का नाम याद रखना है, अल्फ नाफरीन याद रखना है। क्या नाम याद रखना है बच्चा? अल्फ नाफरीन। क्या बोला मैंने? अल्फ नाफरीन। सही बात है। चलिए देखते हैं, अल्फ नाफरीन, इस तरह से। अब अल्फ का एफ में थ्री लगा दो और यहां पर भी थ्री लगा दो, तो आंसर बन जाएगा अल्फ नाफरीन। और इसको अगर मैं मॉडिफाई करूं तो हमारा आंसर बन जाएगा, जरा देख लो, आप ऐसे भी लिख सकते हो, फुल मार्क्स है। अगर आपको लग रहा है write the chemical composition of cryolite, तो आप लिख सकते हो the chemical composition of cryolite is, the chemical composition, the chemical composition of cryolite is, बोलो आप डायरेक्टली ऐसे भी लिख सकते हो, ये भी राइट है। या फिर बहुत से लोग क्या करते हैं, एन ए, एन ए कितना है बच्चा, थ्री है, ए एल एफ सिक्स ऐसे लिखते हैं, तो आप ये भी लिख सकते हो एन ए थ्री, बट समझ में आ गया ना कैसे करना है, वहां से देख लो एन ए कितना है बच्चा, सर एन ए थ्री हो रहा है, ए एल कितना हो रहा है, एक हो रहा है, और एफ कितना हो गया, सिक्स हो गया, तो ये भी राइट है, कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आ गया। देखो एन ए तीन हो गया, एन ए तीन हो गया, देख लो आप एक बार चाहिए तो, ये देखो एन ए यहाँ पर तीन हो गया, ए एल एक ही रहेगा, और ये एफ, ये एफ छः हो गए, तो ऐसा भी हो सकता है। बट ट्रिक एकदम सिंपल सा मैंने बताया, वो फॉलो करो। कौन सा, अल्फनाफरीन, खत्म। Chemical composition of cryolite is alpha naphthalene, तो N A three A L F six. कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी, यस, कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ा जाए, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला question, write the name of platinum complex used in treatment of cancer. कुछ सुना है आप लोगों ने नाम, सिस्प्लेटिन नाम सुना है? दिमाग चलाओ जरा, कुछ याद है? यहां पर क्या स्ट्रक्चर पूछा है क्या? नहीं, <coughs> राइट द नेम पूछा है। अगर आप स्ट्रक्चर लिख के रखा तो शायद आपको मार्क्स नहीं भी मिल सकता है। क्या आपको मालूम है पड़ा कि अरे हाँ यार मुझे तो स्ट्रक्चर मालूम है, P T C L two N S three twice आपने कर दिया, मार्क्स शायद नहीं मिलेंगे। क्यों सर? क्योंकि उन्होंने स्ट्रक्चर पूछा ही नहीं है, उन्होंने सिर्फ नाम पूछा हुआ है। क्या पूछा है बच्चा? नाम पूछा है, और नाम के रूप में आपको लिखना पड़ेगा। तो write the name of platinum complex, तो आप बोलेंगे the platinum complex used in, लिखो यहां पर आंसर में the platinum complex, the platinum complex, the platinum complex used in the treatment of cancer, used in the treatment of cancer is, बोलो, सिस प्लैटिन। क्या बोलेंगे बच्चा? सिस प्लैटिनम। चलेगा? दिमाग चलाओ जल्दी से, बोलो कोई दिक्कत है किसी को तो बोल दो, कोई कंफ्यूजन है तो बोल दे बच्चा, कहीं पे तुम्हें लग रहा है तुम बेहोश हो रहे हो तो मुझे बता दो। Yes, cisplatin is the correct answer, इतना ही बोलना है, चलेगा? इसके नीचे आप ऐसे अंडरलाइन कर दो, चलेगा। एग्जामिनर का नजर एकदम जाना चाहिए कि हाँ भाई सिस प्लैटिन बच्चे ने सही बोला है, रादर देन सेंटेंस पे वो मेन आंसर को बस फोकस करे। कोई कंफ्यूजन कहीं पर भी किसी को भी? यस सर मेरा सारा सिलेबस कंप्लीट हुआ है बट मैं एग्जाम अभी तक नहीं दिया हूँ, प्रैक्टिस नहीं किया हूँ, तो बच्चा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अगर एग्जाम नहीं दिए हो तो आप एटलीस्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे उनको लिख लिख के प्रैक्टिस करो, ठीक है। बस कोशिश ये करो कि आप जो, अ, डेरिवेशन है या जो कुछ डेफिनेशन है या जो कुछ प्रोसेस है, ठीक है, कुछ कंस्ट्रक्शन वर्किंग है, तो उनको एक दो बार लिखने की कोशिश करो, ठीक है, रेदर देन जस्ट ब्लैंक आप पढ़े जा रहे हो, पढ़े जा रहे हो, पढ़े जा रहे हो, क्योंकि जब एग्जाम में आप लिखने बैठेंगे ना तो पहली पहली लाइन सबका भूल जाएंगे, याद रखना इस बात को। तो जितने बच्चों का प्रैक्टिस अच्छा हो गया है, जिनके बच्चों का रिविजन अच्छा चल रहा है, वो लोग अब लिख कर चीज़ों को एनालिसिस करने के स्टार्ट करें कि क्या मैं कर पा रहा हूँ कि नहीं कर पा रहा हूँ। यस सर ये आया था एग्जाम में, यस आया था तभी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई। अगला question, write the SI unit of cryoscopic constant. ओ भाई याद है इब्लोस्कोपिक क्रायोस्कोपिक, कुछ याद आया? बहुत बढ़िया याद आया सर, बहुत अच्छे से याद आया। चलिए देखते हैं कि क्रायोस्कोपिक क्या था। फ्रीजिंग पॉइंट में यूज होता है सर। हमको एक मार्क का आंसर है तो हमको सिर्फ इसमें इंटरेस्ट है, हमको इंटरेस्ट है इसके सीधा यू-, आ, यूनिट में, बट हम जरा देखना चाहेंगे कि भाई यूनिट बनता कहां से था। देखो delta T F equal to K F into M होता था, इसे ही हम बोलेंगे क्रायोस्कोपिक, सही बात है। तो के एफ का जो आंसर है वो बन जाएगा delta T F upon M. Delta T F को हम बोलेंगे यार ये टेम्परेचर है, केल्विन हो जाएगा, और ये मोलालिटी को हम बोलते थे मोल पर केजी बोलते थे, ये माइनस होके यहां से प्लस के रूप में जाएगा, मतलब फाइ-, फाइनली मुझे जो आंसर मिलेगा वो ऐसा मिलने वाला है, and that is my SI unit. सबको समझ में आया? सबको समझ में आया? बोलो। तो सर आप ये कहना चाह रहे हो, आप ये कहना चाह रहे हो कि write the SI unit of cryoscopic. Yes बिल्कुल सही। क्या करेंगे? The unit of cryoscopic is, the SI unit of cryoscopic is, cryoscopic constant is, cryoscopic constant is क्या है बच्चा?
Kelvin kilogram mole inverse, खत्म, गेम ओवर। ये अंडरलाइन कर दो इस तरह से। समझ में आया? चीजें आसान हो रही है, एकदम मस्त, मजा आ रहा है देख के, ऐसा लग रहा है वाह क्या सीन चल रहा है भाई, मजा आ गया देख के। अगला क्वेश्चन नंबर सातवां क्वेश्चन है, मतलब इसके बाद आठवां क्वेश्चन आ जाएगा। सेक्शन ए खत्म होने के बहुत करीब, यस, सेक्शन ए खत्म होने के बहुत करीब। क्या पूछा है? Write the correct condition for spontaneity. Thermo का क्वेश्चन हो गया in terms of Gibbs energy. वाह क्या कंडीशन पूछा गया है, याद है सबको? याद दिलाता हूं, याद दिलाता हूं, टेंशन मत लो। The condition for, the condition for spontaneity in terms of Gibbs energy is, तीन कंडीशन होते थे। कंडीशन नंबर वन, डेल्टा जी अगर जीरो से छोटा हो गया और उसी समय हमारा डेल्टा एस जीरो से बड़ा हो जाता था, क्योंकि delta S delta G opposite होते थे, तब हम बोलेंगे the reaction is spontaneous, the reaction is spontaneous, spontaneous. ये पहला कंडीशन याद आया सबको? सबको याद आया क्या बोल रहा हूं मैं? कंडीशन नंबर टू, अगर डेल्टा जी हमारा जीरो से बड़ा हो गया तब डेल्टा एस हमारा जीरो से छोटा हो जाता था और हम बोलते थे the reaction is non spontaneous, the reaction is non spontaneous, the reaction is non spontaneous. Number third, delta G equal to zero हो गया तो डेल्टा एस इक्वल टू भी जीरो हो जाता है। The reaction is equilibrium, the reaction is in equilibrium.
समझ में आया बच्चा? एक मार्क मिल गया आपको, तीन कंडीशन फ्री के मार्क्स। बोलो कोई दिक्कत, कोई डाउट? मजा आ रहा है एकदम। इसके बाद क्या आएगा सर? लास्ट क्वेश्चन जो आ गया आपके लिए न्यूमेरिकल। ओ भाई न्यूमेरिकल आ गया ये तो। जल्दी से बोलो न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व करेंगे? कुछ तरीका बताया था हमने, कुछ फील तो आ रहा है सर थोड़ा बहुत। जब भी आपको ओम इनवर्स सेंटीमीटर आएगा तो समझ लेने का भाई मोलार कंडक्टिविटी पूछा है, मतलब कि आपको क्या पूछा है। देखो एक मार्क का क्वेश्चन है बट फिर भी सब कुछ दिखा दो अच्छे से। गिवन डेटा में बोला है कॉन्सेंट्रेशन दिया है कितना, 0.5 एम लिया हुआ है, और जिसमें कंडक्टिविटी के आपको दिया है 0.01 ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स बोला है। हमको लैम्डा पूछ रहा है तो हम फॉर्मूला यूज कर सकते हैं lambda equal to thousand into K upon C, ऐसा कुछ ले सकते हैं। और इस हिसाब से जो हमारा सोल्यूशन बनेगा from formula, from formula lambda equal to thousand into K upon C, K मतलब कंडक्टिविटी की बात कर रहा है, तो वो यहाँ पर आ जाएगा lambda equal to thousand into K कितना है बच्चा, के कितना है 0.01 है सर, अपॉन 0.5 बोला गया है। अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये दो डेसिमल, मतलब यहाँ पर आंसर आ जाएगा 10 divide by 0.5 into ten into ten अगर मैंने किया तो ऊपर बन जाएगा 100, नीचे बन जाएगा 5, आंसर आ जाएगा 20। तो हमारा जो लैम्डा है उसका आंसर आएगा 20। लेकिन सर 20 क्या आएगा, 20 क्या है आंसर में, वही तो जानना है हमको। 20 what, what will be the 20, मतलब क्या आंसर में आएगा, क्या यूनिट में आएगा। तो आपको मैं बता दूं कि लैम्डा हमारा के अपॉन सी के हिसाब से अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, और ये होता है मोल पर सेंटीमीटर क्यूब ले लो आप, ठीक है, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन है। अब सेंटीमीटर यहाँ पे जाएगा तो माइनस बन जाएगा और यहाँ जाएगा तो वापस से प्लस बन जाएगा। मतलब ये बोलना चाह रहे हैं कि ohm inverse centimetre minus one plus three आ जाएगा और मोल ऊपर जाके मोल इनवर्स आएगा। मतलब फाइनली आंसर हमारा आ सकता है ओम इनवर्स सेंटीमीटर का power two mole minus one. Yes बिल्कुल सही आंसर बन जाएगा यहाँ पर ओम इनवर्स सेंटीमीटर का power two mole minus one. ये हमारा प्यारा सा इन्फॉर्मेशन आएगा। थोड़ा सा चैलेंजिंग क्वेश्चन था, मतलब इन टर्म्स ऑफ एक मार्क के हिसाब से, बट ठीक है अभी क्या करेंगे, करना है तो करना है। बोलो कोई दिक्कत, कोई डाउट बच्चा, सबको समझ में आ रहा है कैसे हो रहा है? यहाँ पर मैंने आपको रफली करके दिखाया, थोड़ा अच्छे से कर देता हूँ दोबारा से, ताकि जब आपको नोट्स मिले तो ऐसा लगे कि हाँ भाई सब कुछ एकदम वेल प्रिपेयर्ड दिया गया है। देखो यहाँ पे कैसे किया मैंने, यूनिट ऑफ लैम्डा की बात कर रहे हैं। लैम्डा इक्वल टू होता है के अपॉन सी। के मतलब हो गया ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, और सी बन जाएगा मोल पर सेंटीमीटर क्यूब बन जाएगा। ये डायरेक्टली यहाँ जाएगा तो क्यूब का क्यूब ही रहेगा, इस बात का ध्यान देना। मतलब कि ohm inverse centimetre minus one plus three आ जाएगा, डिवाइड बाय मोल रहने दो। तो फाइनली आंसर आ गया ओम इनवर्स सेंटीमीटर टू और ये मोल आ गया, और एंड में आंसर आ जाएगा ohm inverse centimetre square mole minus one. चलेगा? This is my final answer. क्या ये कंसेप्ट अब दिमाग की नसों में उतर रहा है? ये मैंने क्यों रखा? ताकि आपको ये समझ में आए कि यार हो क्या रहा है, यूनिट हमने कहां से निकाला। अब आने वाला है section B. Are you ready for section number B? जल्दी से बोलो, जल्दी बोल बच्चा। ऐसा लग रहा है कि भाई क्या बात है, जबरदस्त तरीके से हो रहा है एकदम, है कि नहीं? <coughs> जल्दी से देखो और मुझे बताओ एवरीवन, क्योंकि अगला सेक्शन नंबर बी चालू होने जा रहा है। बहुत धमाल, बहुत धमाल, बहुत धमाल। यस, ट्वेंटी सेकेंड जनवरी को अयोध्या में श्री राम मंदिर का उद्घाटन कह सकते होने वाला है और बहुत पावन दिन रहेगा उस दिन यार। यस, बहुत ज़बरदस्त दिन होने वाला है। यस, तो चलिए शुरू करते हैं, बहुत मज़ा आने वाला है। Are you ready? Section number B देख लो यहाँ पर। सेक्शन बी क्या बोला है सर? अटे मेनी एट। हम क्या करेंगे? हम पूरा करेंगे, हम लोग पूरा करने वाले हैं। यहाँ पर पूछा अटे मेनी एट बोला है, पर हम पूरा करने वाले हैं। तैयार हो? कितने मार्क का क्वेश्चन है सर ये? टू मार्क्स ईच। हर एक क्वेश्चन पे दो मार्क मिलेंगे, मतलब आठ दूनी सोलह मार्क का आपका ये लड़ाई होने वाली है। Yes, ready? Are you ready? चलो ये जरा क्वेश्चन देख लेते हैं, बड़ा बढ़िया लग रहा है। Distinguish between lanthanide and actinide, मतलब ऐसे क्वेश्चन में हमको थोड़ा सा टेबल जैसा बनाना पड़ेगा, स्केल से आप भी बनाना एग्जाम में। कैसे बनाओगे मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जो आपके मार्जिन होती है ना बच्चा, उसको आप as a serial number use करना, ठीक है। बार बार सीरियल नंबर नहीं लगाने का, एक ही बार ले बोलने का। और यहाँ पर लैथेनाइड एक्टिनाइड बोलने का, ठीक है। और आपको ऐसे लाइन तो पहले से दी जाइए बुक में, तो कोई टेंशन ही नहीं है। जब आपका पेपर होगा उसमें ऐसी लाइन दी जाएगी। अब एक साइड में यहाँ पे लगा दो सीरियल नंबर, चलो यहाँ पे लिख लो, यहाँ पे लिखे, चलो यहाँ पे लिखते हैं। ये हो गया मेरे लिए सीरियल नंबर। यहाँ पे लिखने का लैथेनाइड, और यहाँ पे ले लो एक्टिनाइड, ठीक है। चलो ये जरा मैं ये कर लेता हूँ जरा इसका ऐसे वैसे मैं जरा और क्रिएट कर लेता हूँ, एक दो, देखते हैं कितना हो रहा है, इसी में हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो और पीछे भी जाना पड़ेगा अपने को, और कुछ नहीं। चलिए शुरू किया जाए। यस सर, ये रहा पॉइंट नंबर वन, सीरियल नंबर में वन लेने का, समझे कि नहीं, सीरियल नंबर वन लेना। अब ये वन ना सबके लिए अप्लीकेबल, लैथेनॉइड के लिए भी अप्लीकेबल है, एक्टिनॉइड के लिए भी अप्लीकेबल है। एग्जाम में हमेशा ऐसे ही करने का। समझ में आया कि नहीं, सबको समझ में आ रहा है? यस, कोई दिक्कत कोई डाउट चलेगा। अब इसमें क्वेश्चन क्या बोलेंगे सर कि डिस्टिंग्विश पूछा है, दो मार्क का है तो चार पॉइंट मिनिमम आने चाहिए। फिर से सुन लो, दो मार्क्स के क्वेश्चन में चार पॉइंट वो एक्सपेक्ट करते हैं आपसे, एक कंप्लीट पॉइंट आपका करेक्ट हुआ तो आधा मार्क मिलेगा। तो सर हम कौन कौन से पॉइंट लिख सकते हैं, आपकी मर्जी कुछ भी लिखो। जैसे कि लैथेनाइड के अंदर फोर एफ ऑर्बिटल आता है, जबकि इसके अंदर फाइव एफ आता है, ये भी एक डिस्टिंग्विश हो सकता है, ठीक है। द लैथेनॉइड, यहाँ पे लिख दो, इजी इजी पॉइंट लो जो आपको अच्छे से आता है। कोई डाउट बच्चा, पहले पॉइंट में कोई कंफ्यूजन है किसी को, कोई कंफ्यूजन? बिल्कुल नहीं सर। पॉइंट नंबर सेकंड में मार्कर चेंज करो ताकि आपको फील आता रहेगा हाँ भाई पॉइंट नंबर सेकंड अलग हो रहा है थोड़ा सा। पॉइंट नंबर सेकंड में क्या करेंगे, जो लैथेनाइड है ना बच्चा, इसको प्रोमीथियम छोड़ के बाकी सब नॉन रेडियो एक्टिव रहेंगे। तो एक्सेप्ट प्रोमीथियम ऑल आर यहां पर ऑल एक्टिनॉइड्स क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर हो चुका है? यहाँ पर बैठा हर एक बच्चा एकदम बढ़िया से समझ पा रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ, कोई कंफ्यूजन है कहीं पर भी? नंबर थर्ड पॉइंट, आपने सुना होगा कि लैथेनॉइड की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन प्लस फोर तक जाती है, लेकिन एक्टिनॉइड भाई plus four five six seven eight तक पहुंच जाता है, प्लस एट तक दिखाते हैं ये जनरली। आया समझ में? ये अपने जहन में बिठा लेना। ऑक्सीडेशन है मोर ऑक्सीडेशन नंबर, नहीं बच्चा लैथेनॉइड का ऑक्सीडेशन ज़्यादा नहीं होता है, गड़बड़ मत करो। Lanthanoid, the maximum number of oxidation for lanthanoid will be the maximum number of oxidation is plus four. ये the oxidation number of actinoid या actinoid series is plus three, plus four, plus five, plus six, plus seven and plus eight. ये यहाँ तक जाता है। प्लस एट भी आपने पढ़ा होगा, एक बनाता है सब, हाईएस्ट होता है सबसे। तीन पॉइंट में कोई डाउट है बच्चा? तीन पॉइंट में कोई डाउट है सर? चौथा पॉइंट क्या है? आपकी मर्जी, बहुत सारा है आपके पास ऑप्शन। जैसे कि लैथेनॉइड जो होता है बच्चा, आपने सुना होगा कि ये ऑक्सो कॉम्प्लेक्स नहीं बनाता है, ऑक्सो केटायन कॉम्प्लेक्स नहीं बनाता है, जबकि एक्टिनॉइड बनाता है, ठीक है। तो ऐसे कुछ और पॉइंट्स आएंगे। चलो मैं चौथा पॉइंट भी ले लेता हूँ, अगला जगह मैंने छोड़ा, हाँ छोड़ा हुआ है। चलो आपके मन की मर्जी है, कितने भी पॉइंट दिखा दो। देख लो ये इस तरह से, एक दो तीन चार, चलिए बीच में से एक ले लेते हैं, यहाँ पे कहीं पे ले लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर सीरियल नंबर ले लेते हैं छोटा सा। चलिए रेडी, यहाँ पे है आपके लिए सीरियल नंबर, यहाँ पर होगा आपके लिए जो दिया था लैथेनाइड, लैथेनाइड <coughs> ही है प्रॉपर, हाँ लैथेनाइड, एल ए एन, और ये हो जाएगा आपके लिए एक्टेनाइड। कौन सा पॉइंट हमने कर लिया बच्चा? तीन पॉइंट हमने कर चुके हैं। तो चौथा पॉइंट क्या जरा देख लो, पॉइंट नंबर थ्री हो चुका है, पॉइंट नंबर फोर ले लो। पॉइंट नंबर फोर क्या लेंगे sir? Lanthanoid do not form oxocation complex. क्या बोलेंगे? लैथेनॉइड या लैथेनाइड Do not form oxocation complexes. यहां पर क्या बोलेंगे? Actinide form oxocation complexes. चार पॉइंट तो हो चुके हैं, पहली बात चार पॉइंट तो हो चुके हैं बच्चा। अगर आपको लग रहा है कि सर कुछ और पॉइंट हम ले सकते हैं क्या, हाँ बिल्कुल ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि एक और पॉइंट मैं ले लेता हूँ कलर के बारे में, पांचवा पॉइंट ले लेता हूँ रेफरेंस के लिए आपके। जो लेथेनॉइड होते हैं ना बच्चा, वो मोस्ट ऑफ कलरलेस होते हैं। लास्ट पॉइंट ले लेता हूँ, most of lanthanide are colourless, ज्यादातर कलरलेस होते हैं। और यहाँ पर एक्टिनाइड्स आर कलर्ड। ये आपका जो मेजर डिफरेंस नजर आ रहा है आपके सामने, वो यहाँ पर सोचना है आपको, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई डाउट? चीज़ें एकदम आसान हो रही हैं, देख लो, सिस्टमेटिक हो रही है बच्चा, है कि नहीं? तो ये आपका आंसर हो गया यहाँ पर, यहीं तक रोक देते हैं इसको, टेंशन नहीं। चलो perfect, this is my final answer. Sir अगर एग्जाम में आ गया तो हम कितने मार्क का, ये दो मार्क के लिए पूछा जा सकता है। और आपके सामने आंसर आपके सामने चमक रहा है, क्या होगा इसको थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं यहाँ तक, ये सही है, ये ठीक है, तो भी ले लेते हैं थोड़ा नीचे, डन। चलिए डन बच्चा, एकदम सेट कर लेते हैं सब कुछ, टेंशन नहीं होना चाहिए जरा भी, सब सेट होना चाहिए एकदम आंसर। चलिए ये देखिए, ये आपके सामने परफेक्ट आंसर हो चुका है। एक बार देख लो फिर से, ये कंप्लीट आपका दो मार्क का आंसर आपके सामने चमक रहा है, देख लो बच्चा, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। लेथेनाइड एक्टेनाइड, इस तरह से आपको पॉइंटर्स लिखने हैं। पहला पॉइंट कंप्लीट, आपने बोला कि भाई lanthanide contain four F orbital, ये फाइव एफ ऑर्बिटल, ये प्रोमीथियम छोड़ के बाकी सब आपके नॉन रेडियोएक्टिव रहेंगे, ये पूरे के पूरे रेडियोएक्टिव होते हैं। Maximum number of oxygen plus four तक जाता है, ये जो होता है बच्चा maximum number of oxygen plus eight तक जाता है, आप डायरेक्टली बोल सकते हैं प्लस एट तक जाएगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर ये ऑक्सोकेटायन नहीं बनाते हैं, ये बनाते हैं, ये मोस्ट ऑफ कलरलेस होते हैं, ये कलर्ड होते हैं। ये हमारा प्यारा सा आंसर हो जाएगा। बोलो कोई कोई कंफ्यूजन है किसी को कहीं पर भी? अगला क्वेश्चन तैयार हो आप लोग? अगला क्वेश्चन सर कुछ धमाका लग रहा है, कुछ बवाल लग रहा है सर, क्यों भाई? क्योंकि सर न्यूमेरिकल आ गया ना अभी दो मार्क का इतना खतरनाक सोल्यूशन का न्यूमेरिकल, सर मेरा कलेजा जलने लगता है सर जब सोल्यूशन का न्यूमेरिकल आता है तो। बच्चा बहुत ईजी है, जाके देखो न्यूमेरिकल सीरीज करवा के दिया है, स्मार्ट पीडीएफ में मैंने लिंक भी डाला हुआ है, जाके देखो एक बार, बहुत ज्यादा इजी है, अलग लेवल पर इजी क्वेश्चन है इसके अंदर। देखो मैं क्या देखा, दिखा रहा हूं, calculate the mole fraction of solute, given data से ही आधा चीजें सॉल्व हो जाएंगी। ये आपसे पूछ रहे हैं कि भाई क्या होने वाला है, तो मैं बोलूंगा यार if the vapour pressure of pure benzene certain temperature is 640 mm of mercury. सोचो पहले, अगर vapour pressure of pure benzene, अगर vapour pressure of pure benzene, ध्यान से सुनना बच्चा, vapour pressure of pure benzene, sir vapour pressure बोला है, P वन नॉट कर दो, क्योंकि vapour pressure of pure benzene बोला है, मतलब पी वन नॉट की बात कर रहा है, प्योर आ गया इसलिए पी वन नॉट आ गया। कितना दिया है, 640 mm ऑफ मर्क्यूरी बोला है, चलो एम एम मर्क्यूरी लिख लेते हैं। And vapour pressure of solution बोला है, मतलब पी वन की बात कर रहा है, नॉट मत लगाना, वो 600 एम एम है, ठीक है। और पूछ रहा है कि चलो बताओ एक्स टू बताओ कितना होगा, एक्स टू क्यों, क्योंकि एक्स मतलब मोल फ्रैक्शन, टू मतलब सॉल्यूट, ये पूछ रहा है। तो आपको नहीं लग रहा है कि यार ये जाना पहचाना सा फॉर्मूला लग रहा है? रॉल्स लॉ के अंदर हमने कुछ ऐसा प्रूफ किया था, मतलब रॉल्स लॉ नहीं बोलूंगा, रिलेटिव वेपर प्रेशर वाले में हमने प्रूफ किया था कि P one naught minus P one upon P one equal to X two, ऐसा कुछ तो हमने किया था। थोड़ा बहुत जरा याद करो, दिमाग चलाओ जरा, ये नॉट आएगा शायद से, एक बार देखना पड़ेगा अपने को वापस से सॉल्व करके। याद करो पहले ऐसा कुछ फॉर्मूला था कि नहीं था, जरा चेक करो जल्दी से, दिमाग चला बच्चा। अगर फॉर्मूले में थोड़ा बहुत झोल झपाटा लग रहा है, अरे सर मैं फॉर्मूला भूल जा रहा हूँ या मेरे को याद नहीं आ रहा है सही से क्या था, तो आप क्विक तरीके से बना भी सकते हो, एकदम ऐसे जल्दी से बना सकते हो कि भाई क्या था एग्जैक्टली, है कि नहीं। तो जहाँ पर हम बोलते थे कि P हमारा जो होता है, P1 हमारा जो होता है X one into P one naught होता है। अब हमको पता है कि X one plus X two जो होता है बच्चा वो वन होता है, तो X one equal to one minus X two आता है। कुछ याद आ रहा है, सब किया है आपने। यहाँ पुटअप करेंगे तो हमारा बन जाएगा P one equal to one minus X two into P one naught. दिमाग चलाओ फटाफट सर, क्या होगा, ब्रैकेट ओपन करो तो ये पी वन, ये बन जाएगा P one naught minus X two into P one naught. बस अब इसी को मॉडिफाई कर दो, इसको यहाँ ले लो, इसको यहाँ ले लो, तो देखो क्या बन रहा है, X two into P one naught equal to P one naught minus P one. सही बात है। अब देखो आपका आंसर आ गया जिसकी मुझे तलाश थी, P one naught minus P one upon P one naught. अगर आपको लग रहा है कि आप फॉर्मूला भूल जा रहे हो तो आप इस तरह से खुद से डिराइव भी करके देख सकते हो। कितना सेकंड लगा डिराइव करने में, हार्डली तीस सेकंड। वापस देखो P one equal to X one into P one naught, ये रॉल्स लॉ का इक्वेशन है। अब X one plus X two हमारा वन होता है, तो X one equal to X two को वहाँ शिफ्ट कर दो, वन माइनस एक्स टू बन गया। अब ये एक्स वन के पे डाल दो, आपको हमको आंसर तो ये मिल गया। अब यही आंसर तो वहाँ पे डालना है आपको फॉर्मूले में। समझ में आया बच्चा, क्या करेंगे जरा बोलो सर। हमारा आंसर बन जाएगा X two equal to P one naught minus P one upon P one naught. समझ में आया सबको? सबको समझ में आ गया? कोई ऐसा है जो कंफ्यूज हो रहा है? सर आप क्या करेंगे, अरे फॉर्मूला डालो और इक्वेशन सॉल्व करो, और क्या करोगे। इधर देखो एकदम चमाता हुआ क्वेश्चन है एकदम बढ़िया से, यहाँ पे लिख लो सॉल्यूशन फ्रॉम फॉर्मूला। क्या है sir, X two equal to P one naught minus P one upon P one naught. P one naught क्या है सर, पी वन नॉट क्या जरा चेक करो। पी वन नॉट है 640, पी वन है 600, डिवाइड बाय 640, खत्म। कितना आ गया सर, ऊपर आ गया 40, नीचे आ गया 640, जीरो जीरो कट गया सर, बच गया चार अपॉन सिक्सटी फोर, चार एक कम चार और ये आ जाएगा सोलह, वन अपॉन सिक्सटीन आ गया सर। तो फिलहाल वन अपॉन सिक्सटीन आ गया। हालांकि इसको हम और आगे लेके जाएंगे डेसिमल में निकालने के लिए। तो हमारा X two equal to one upon sixteen आ गया। तो अगर मैंने 100 से मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ पर भी 100 से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये भाई साहब बन जाएंगे 100 अपॉन सिक्सटीन इंटू हंड्रेड। और छोटा कर लो, ये बन जाएगा 50, ये बन जाएगा 8, आंसर आ गया 50 अपॉन आठ इंटू हंड्रेड। और छोटा किया जा सकता तो कर लो, मतलब आपको डिवाइड करने में ईजी हो जाएगा। इसको कर लो 25, इसको कर लो 4, ठीक है। आपके लिए चीज़ें आसान करना चाह रहा हूँ बस, और कुछ नहीं। ये बन जाएगा 25 अपॉन चार इंटू हंड्रेड। अब क्या करेंगे सर, सॉल्व कर देते हैं, सॉल्व कर देते हैं बच्चा। 2 मार्क का क्वेश्चन है, पूरा वर्किंग दिखाना पड़ेगा। बोलो 25 डिवाइड बाय 4, चार छक चौबीस, एक डेसिमल आ गया, फिर चार दूनी आठ, फिर चार पच्चे बीस, सिक्स पॉइंट, देख लो कितना आ रहा है answer, six point two five divide by hundred कर दिया, तब आंसर आ जाएगा zero point zero six two five. ये हमारा एक्स टू का आंसर आ रहा है। एक बार जरा चेक करो क्या सही आ रहा है, क्या किसी बच्चे ने खुद से ट्राई किया उसको भी यही मिल रहा है? जल्दी से बताओ जरा। यस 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 यस, बोलो। कोई ऐसा है जिसको कुछ अलग मिला? एक बार मैं फिर से क्रॉस चेक कर लूं, कहीं गड़बड़ ना हो जाए।
बोला गया है यहाँ पर P one naught, P one naught equal to six forty M M mercury, P one equal to six hundred M M mercury, और एक्स टू पूछ रहा था X two equal to P one naught minus P one upon P one naught. From solution P one naught minus P one upon P one naught, ठीक है, ये पी वन नॉट कितना छः सौ चालीस, सही बात है, माइनस छः सौ डिवाइड बाय छः सौ चालीस, छः सौ चालीस में से छः सौ गया तो चालीस बच जाएगा, ये हो गया चालीस डिवाइड बाय छः सौ चालीस, कट गया तो चार अपॉन सिक्सटी फोर, चार एकम चार सोलह चौका चौंसठ तो सोलह आ गया, ठीक है, चार एकम चार चार सोलह तो बराबर one upon sixteen, one upon sixteen को मैंने क्या किया हंड्रेड से डिवाइड मल्टीप्लाई कर दिया, ऊपर सौ नीचे सोलह इंटू हंड्रेड, तो इसको किया मैंने पचास, इसको किया मैंने आ, दो से किया तो मतलब आठ, फिर दो से किया तो मैंने चार और ये बन जाएगा पच्चीस, पच्चीस अपॉन चार, परफेक्ट आ रहा है बच्चा, इसकी यूनिट कुछ होती नहीं है। बोलो समझ में आया, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स बिल्कुल सही जवाब, zero point zero six two five आएगा बच्चा, एकदम सही जवाब है, यस जीरो पॉइंट जीरो सिक्स एकदम सही जवाब है, ठीक है। कोई दिक्कत किसी को भी, कोई ऐसा है जो बेहोश हो रहा है, मजा आ रहा है इसमें, देखो परफेक्ट आंसर जीरो पॉइंट टू फाइव तक आ रहा है, सॉरी zero point zero six two five तक आ रहा है, इसलिए आप इसमें कुछ भी आना टाड़ा मत ले लेना, जीरो पॉइंट सिक्स पे भी छोड़ना मत, पूरा एंड तक लेके जाना, ठीक है, क्योंकि छोटा वैल्यू है और एंड तक हमको वहाँ पे प्रॉपर डिवाइड हो रहा है, वो अगर प्रॉपर डिवाइड हो रहा है तो येस आपको समझना पड़ेगा। यस, आज पेपर सॉल्विंग जल्दी क्यों स्टार्ट किया बच्चा? देखो वेडनेसडे के दिन बच्चा एनुअल डे है, ठीक है, मेरे यहाँ पर एनुअल डे है जहाँ पर मेरे कॉलेज में कह सकते हो, और जिसकी वजह से मैं आ नहीं पाऊंगा, तो और वेडनेसडे के दिन भाई हमारा रेगुलर पेपर सॉल्विंग होता है Chemistry का, तो मैंने सोचा कि यार पेपर सॉल्विंग मिस ना होने पाए किसी बच्चे का, live नहीं तो कम से कम बाद में रिकॉर्डेड ही देख लेगा, है कि नहीं, तो उसके पास चीज़ें तो रहेंगी कम से कम अवेलेबल, वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। इसीलिए मेरे दिमाग में था कि कुछ भी हो जाए पेपर सॉल्विंग बच्चे का मिस नहीं होना चाहिए, और यही रीज़न है कि मैं एक्स्ट्रा फेस्टिवल के दिन एक्स्ट्रा आपके लिए कि भाई बच्चे का मिस नहीं होना चाहिए, ठीक है, इसलिए मैंने एक्स्ट्रा यहाँ पर एफर्ट डाला है आपके लिए ताकि आपका पेपर सॉल्विंग किसी भी एंगल से मिस ना हो। चलो ये हो गया आपके लिए क्वेश्चन नंबर फोर जो दो मार्क का था और बड़े मजेदार तरीके से खत्म हो रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव, ओ हो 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 क्या है सर ये दो मार्क का क्वेश्चन, मतलब ग्रीन Chemistry के डेफिनेशन पर एक मार्क, देखो एक मार्क आएगा ग्रीन Chemistry के डेफिनेशन पर, और बोला गया टू एडवांटेज, तो ये दो एडवांटेज जो लिखा गया है यहाँ पर, इसके लिए आपको मिल जाएगा आधा आधा मार्क, जो कि एक मार्क का रहेगा, आधा मार्क आपको मिल जाएगा एक पॉइंट पे, आधा मार्क मिल जाएगा एक पॉइंट पर, तो इस तरह से आपको मिलेगा दो मार्क्स पूरे। Two advantage of nano particle and nano technology, बहुत से लोग ना नैनो पार्टिकल नैनो टेक्नोलॉजी को अलग अलग समझते हैं। अगर आप टेक्स्ट बुक रीड करेंगे ना जाके, टेक्स्ट बुक के लास्ट पेज पे लिखा है, वहां पे टाइटल लिखा हुआ है advantage of nano particle and nano technology, मतलब आपको अलग से कुछ नहीं करना है कि नैनो पार्टिकल अलग है नैनो टेक्नोलॉजी अलग है, वहां पर तीन पॉइंट दे दिया, वो तीनों पॉइंट आपको कहीं ना कहीं याद हो जाना चाहिए, खत्म। पहला पॉइंट बड़ा कॉमन एडवांटेज में इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटिंग फील्ड में रिवोल्यूशन लाने के लिए, दूसरा है एनर्जी सेक्टर में बवाल मचाने के लिए, सोलार पैनल हो गया, ये सब चीजों के लिए, तीसरा है मेडिकल फील्ड में तहलका मचाने के लिए। बस तीन पॉइंट एकदम सीधा सीधा आंसर है, सीधा सीधा आंसर है। बोलो है कि नहीं मजेदार? और सर इसका आंसर क्या होगा फिर ग्रीन Chemistry का डेफिनेशन? तो भाई ग्रीन Chemistry के बारे में सब जानते हैं कि पॉल्यूशन को कम करने के लिए जो भी आप कुछ कर सकते हो वो आपका ग्रीन Chemistry के अंदर आने वाला है। प्रॉपर डेफिनेशन बुक में दिया गया है, पॉल टी एनेस्टस ने बताया था। तो क्या था सर, जरा मैं दिखा दूं आपको। Green chemistry is the use of chemistry for pollution prevention. मैंने पहले बोल दिया, पॉल्यूशन को रोकने के लिए जो भी आप बोल सकते हो वो आपका ग्रीन Chemistry के अंदर आ जाएगा, टेंशन मत लेना, समझे। By environmentally consciousness design for chemical product and process that reduce और eliminate the use of hazardous substance या वेस्ट सब्सटेंस, ठीक है, उसको अगर आप किसी भी तरीके से रोक सकते हैं या कम कर सकते हैं वो भी हमारा ग्रीन Chemistry के अंदर आएगा। तो डेफिनेशन क्या हो गया ग्रीन Chemistry का? डेफिनेशन क्या होगा? एक मार्क किसके ऊपर मिलेंगे? Green chemistry is the use of pollution control environmentally by consciousness by putting और by keeping hazardous substance in a minimum condition या मिनिमम अमाउंट में आपका आना चाहिए, ठीक है, या तो उसको रिड्यूस करो या उसको पूरी तरह से एलिमिनेट कर दो। यही होता है हमारा प्यारा सा ग्रीन Chemistry. बोलो समझ में आया? यस यस यस, बोलो कोई दिक्कत बच्चा? पढ़ लो जरा एक बार एक मार्क का definition. Green chemistry is the use of chemistry, green chemistry is the use of chemistry for pollution prevention, important है आपके लिए। एग्जामिनर ये ढूंढेगा एग्जाम में, एग्जामिनर ये ढूंढने वाला कि पॉल्यूशन के बारे में बात हुई कि नहीं हुई। बाद में by environmentally consciousness design for chemical product and process that reduce और एलिमिनेट, रिड्यूस और एलिमिनेट हजार्डस सब्सटेंस। ये देखो, ये चार पांच मेन मेन वर्ड है जो एग्जामिनर ढूंढने वाला है। आया समझ में? यस, कोई डाउट है? सर क्रैश कोर्स कब चालू होगा? देखो चालू अगर मैं बोलूँ लेक्चर की बात करूँ तो मार्च में बोर्ड एग्जाम के बाद हमारा क्रैश कोर्स टॉपर का चालू होगा। सर उसकी BATCHES कब लॉन्च करोगे? तो BATCHES मेरे ख्याल से मकर संक्रांति आ जाए ना, तो ये वाले वीक के बाद, मतलब मंडे से लेके फ्राइडे के बीच में हम अनाउंस कर देंगे, ठीक है। हमारा उसके ऊपर काम चल रहा है, बहुत जल्दी अनाउंसमेंट आ जाएगा। तो ये वीक के अंदर अनाउंसमेंट आ जाएगा बाय डिफॉल्ट, समझे? कोई दिक्कत? चलिए रेडी है सब लोग? यस सर। अगला है कहां पर यूज करते हैं, मैंने पहले बता दिया, कंप्यूटिंग और इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में, एनर्जी सेक्टर में, मेडिकल फील्ड में, यही आपका प्यारा सा आंसर आएगा। दो मार्क का आंसर है, मैंने तीन पॉइंट दिखाया, आप कोई भी दो पॉइंट ले लो इसमें से। Revolution in electronics and computing sector, पहला पॉइंट। एनर्जी सेक्टर में nano technology will make solar power more economical, energy storage devices will be more efficient. ये हो गया आपके लिए प्रॉपर दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट मेडिकल फील्ड में, yes, manufacturing of smart drugs हो गया, जो कि डायबिटीज, कैंसर जैसे डिजीज को भी क्या करेंगे बच्चा, ठीक कर देंगे without any side effect, help cure faster and without side effect, curing of life threatening disease like cancer and diabetes. Cancer और डायबिटीज जैसे जो खतरनाक बोलते हैं ना कि बीमारियां होती हैं, उनसे भी ये निजात दिला सकता है। आने वाले दिनों में आपको ये देखने के लिए मिल सकता है। बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी? यस, कोई कंफ्यूजन?
कोई डाउट? मजा आ गया कि नहीं आ गया? बोलो, पक्का? अगला क्वेश्चन तो देखो पहले, एक्सप्लेन द फॉलोइंग टर्म्स। पहला है सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी डिफेक्ट क्या होता है? दो मार्क का पूछा है, मतलब एक एक मार्क मिलेंगे तो ज्यादा लिखना नहीं है, डेफिनेशन लिखो और डायग्राम बना दो, बस खत्म। क्या बोला है? सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी डिफेक्ट और एक और है इंटरस्टिशियल इंप्योरिटी डिफेक्ट। सर ये सब क्या पूछ रहे हैं सर? सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी डिफेक्ट क्या होता है? हम बोलते हैं ना Bigg Boss, Salman Khan is a regular host and बीच बीच में कौन आता है भाई? करण जौहर। वो क्या है हमारे लिए? वो क्या है सर? वो है सर रेगुलर होस्ट नहीं है सर, वो फॉरेन आइटम हो जाएगा हमारे लिए। एक होता है रेगुलर होस्ट और एक होता है फॉरेन होस्ट, समझे? मतलब एक होता है रेगुलर जो होस्टिंग कर रहा है और एक होता है जो उसकी जगह पर रिप्लेसमेंट के रूप में आता है। तो बस यहाँ पर सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी में वही बोलना है कि एक तो है कि जो रेगुलर रहेगा इस तरह से रेगुलर लैटाइस में अवेलेबल रहेगा, ये रेगुलर है, लेकिन सडनली क्या देखने के लिए मिलता है कि कहीं पे अचानक से कुछ और आ गया, कोई दूसरा आइटम आ गया, सब्स्टिट्यूट कर दिया किसी ने किसी को, किसी ने किसी को क्या किया बच्चा? सब्स्टिट्यूट कर दिया। ये समझो मैं क्या बोल रहा हूं, किसी ने किसी को क्या किया बच्चा? सब्स्टिट्यूट कर दिया। तो ये जो भाई साहब है ना, वो उसको बोलेंगे सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी डिफेक्ट है। क्या है बच्चा? सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी डिफेक्ट है, जो कि आपको जैसे ब्रास हो गया उसमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है, कि जिंक है, कॉपर है, वहां पर रिप्लेसमेंट होने लगता है। तो ये हो गया substitutional impurity defect. Interstitial impurity defect क्या होता है? बड़े बड़े बंदे लोग हैं, जैसे कि लोहा ले लो, आयरन सुना होगा आप लोगों ने, लोहा ले लो, जैसे दूसरा एग्जांपल दिखा रहा हूं मैं, ऐसा कुछ आपने आयरन ले लिया, ये आयरन के पार्टिकल्स हैं, सोचो ये आयरन के पार्टिकल्स हैं, ठीक है, इस तरह से, और इसमें बीच में क्या हो गया बच्चा? इंटरस्टिशियल पोजीशन पे, मतलब ऐसा छोटे छोटे जगह पे कार्बन आके क्या हुआ? चिपक गया, कार्बन आके चिपक गया, बीच बीच में कौन आ गया? कार्बन आ गया। छोटे छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं वो आके चिपक जाएंगे और इसको क्या करेंगे बच्चा? इंप्योर बना देंगे। अब ये इंप्योर बनने से अलग बात है कि फायदे बहुत ज्यादा होते हैं, ये स्टेनलेस स्टील बन जाता है। क्या बन जाता है? स्टेनलेस स्टील बन जाता है। समझे कि नहीं समझे? एग्री कर रहे हो कि नहीं इस बात से? मतलब सर अब समझ में आ रहा है मुझे, अब समझ में आ रहा है, अब समझ में आ रहा है कि इंप्योरिटी जो होता है इंटरस्टिशियल वाला कैसा होता है, कि जो रेगुलर लोग रहेंगे वो तो रहेंगे ही, लेकिन उनकी जगह पे बीच बीच, उनकी जगह पे नहीं, उनके साथ में बीच बीच में कोई छोटे छोटे एटम्स पार्टिकल्स आ जाएंगे, उसे हम बोलेंगे भाई ये इंप्योरिटी इंटरस्टिशियल वाला है। और सब्स्टिट्यूशन क्या होगा, जहां पे रेगुलर वाले को हटाकर कोई फॉरेन एटम आ जाएगा, उसको हम बोलेंगे सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी। जरा देखते हैं एक एक आंसर को। सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी डिफेक्ट, एक मार्क का लिखना होगा, इतना ही बोलना होगा आपको, ज्यादा बोलना नहीं है। देखो क्या बोलना है, ध्यान से देख बच्चा, सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी डिफेक्ट, ध्यान से देखो, कंसेप्ट पूरा समझ में आएगा। Substitutional impurity defect, in this defect, in this defect Foreign atoms are found at the lattice site in place of host atom. जो रेगुलर होस्टिंग करता है, जो रेगुलर बंदा रहता है, उसको हटाकर कोई फॉरेन एटम दिखाई देगा। वापस से देखो क्या बोल रहा हूं मैं, ध्यान से सुनते चलो। वापस से देख बच्चा क्या बोल रहा हूं मैं, बहुत ध्यान से देखो क्या बोल रहा हूं। होस्ट एटम किसकी जगह पे? फॉरेन एटम की जगह पे। समझ में आया? मतलब उल्टा कर दिया मैंने, होस्ट एटम की जगह पे फॉरेन एटम आ गया। मतलब the regular atoms are displaced, हटा दिया जाता है from their lattice site by impurity atom. Regular बंदे को हटा दिया, कोई इंप्योरिटी वाला बंदा वहां पर आ गया, उसी को हम बोलेंगे ये इंप्योरिटी डिफेक्ट है बाय सब्स्टिट्यूशनल पैटर्न से। जैसे यहां पे देख लो ब्रास के अंदर क्या बोल रहा है सर, ये रेगुलर कॉपर कॉपर है, लेकिन बीच में देख रहा हूं व्हाइट पैच, व्हाइट पैच किसका है बच्चा? या मैं थोड़ा सा इसको और जरा कलरिंग कर देता हूं आपके लिए। क्या है सर ये? ये जिंक बन चुका है, देख ले बच्चा, ये जिंक बन चुका है, समझ में आया? ये जिंक बन चुका है। यस बोलो, कोई दिक्कत, कोई डाउट? क्या बोला, समझ में आ रहा है सबको? वापस से बहुत सिंपल आंसर है। इन दिस इंप्योरिटी जो आपके फॉरेन एटम है वो आ जाएंगे इनसाइड, और जो होस्ट एटम उसको क्या करेंगे, रिप्लेस कर देंगे। तो आप बोलेंगे the foreign atom are found at the lattice site in place of, और उसकी जगह पर होस्ट एटम की जगह पे, and the regular atoms are displaced by foreign atom, ठीक है, लैटाइस साइट पे इंप्योरिटी एटम के थ्रू क्या होता है, डिस्प्लेस हो जाता है। ये डायग्राम बना देना, एक मार्क मिल गया, खत्म, इतना ही बोलना है। सर अगर मुझे बोलना हुआ इंटरस्टिशियल वाला तो same, in this defect the impurity atoms occupy interstitial spaces, मतलब जो इंप्योरिटी वाले बंदे लोग रहेंगे वो बीच में कोई जगह पकड़ लेंगे और वहीं पर बैठ जाएंगे। इंप्योरिटी एटम क्या करेंगे बच्चा, ऑक्यूपाई इंटरस्टिशियल स्पेस, चलेगा of lattice structure. For example in steel में atom occupy normal lattice site, the carbon atoms are present in the interstitial spaces. देखो ये पूरा लगभग लोहा है, आयरन आयरन आयरन, और बीच बीच में मैं आपको जरा दिखा दूं थोड़ा सा, आपको देख नहीं पा रहे होंगे तो मैं इसको जरा अलग वे में जरा हाईलाइट कर देता हूँ। देखो ये व्हाइट कर रहा हूँ मैं आपके लिए, ठीक है, आपको समझ में आएगा थोड़ा सा। ये देखो ये जो मैं व्हाइट कर रहा हूँ ना वो एक्चुअल में दिखाई दिया, कोई डाउट किसी को भी? अब अच्छे से दिखाई दे रहा होगा मेरे ख्याल से। यस बोलो। स्कॉटी डिफेक्ट भी सेम है, स्कॉटी में आयन से बात करते हैं बच्चा, ध्यान देना, स्कॉटी डिफेक्ट आयन है। मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज में जाके देखो, स्कॉटी डिफेक्ट मैंने करा के दिया है। स्कॉटी और फ्रैंकलिन इंपॉर्टेंट चांसेस है इस बार आने के, ठीक है।
बोलो यहां तक समझ में आया? In this defect impurity atoms occupy interstitial spaces of lattice structure. मतलब जो रेगुलर बंदे होते हैं वो तो रहेंगे ही, लेकिन उनके बीच में जो बड़े-बड़े जो लोग बैठे हैं उनके बीच में जो जगह होती है छोटी सी, वहां पर बंदे आके बैठ जाएंगे, वहां पर आके बंदे बैठ जाएंगे, वहां पर आके बंदे बैठ जाएंगे। समझ में आया? कोई कंफ्यूजन किसी को भी कहीं पर भी डायग्राम एग्जाम में फोड़ देने का सीधा। क्लियर है? ये प्यारा सा इंफॉर्मेशन यहाँ पे खत्म हो गया। Write the chemical reaction for the following. ये जो रिएक्शन दिया बच्चा इसका आंसर जरा लिख के दिखाओ, और दो रिएक्शन करेंगे दो मार्क मिलेगा, मतलब कोई थियरी नहीं लिखना इसके अंदर। Chlorobenzene is heated with fuming H two S O four, simple है यार। नंबर ए वाला रिएक्शन कितना इजी पूछ रहा है। क्लोरोबेंजीन बोला लेने के लिए, ले लो। ये देखो क्लोरोबेंजीन है, जब भी आप इसके अंदर कोई सल्फोनेशन मिलाएंगे, ठीक है, टेंशन नहीं लेने का, इसका लॉजिक है दो नंबर चार नंबर, दो नंबर चार नंबर, समझे कि नहीं समझे? यहाँ पर आंसर दो बन जाएगा। एक है कि भाई ये क्लोरोबेंजीन इस तरह से होगा, देखते चलो, ये क्लोरोबेंजीन है, दो नंबर पे एस ओ थ्री एच आ जाएगा, और दूसरा है एक और क्लोरोबेंजीन है, देखते चलो देखते चलो, ये भी क्लोरोबेंजीन है, इस पे भी एस ओ थ्री एच आ जाएगा। अब यहाँ से एच ओ एच पानी बाहर दिख रहा है, ऐसा दो बार होगा, यहाँ पर भी दो से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई कर दो। ये क्या है बच्चा? क्लोरोबेंजीन है सर। और ये क्या बनेगा? Two chloro benzene sulphonic acid, two chlorobenzene sulphonic acid. ये अपने आप में माइनर हो जाएगा, या टू की जगह पे तुम ओ लगा दो, ज़्यादा बेटर रहेगा। O chlorobenzene sulphonic acid, P chlorobenzene sulphonic acid, P chloro benzene sulphonic acid क्या बन जाएगा ये सर? ये तो मेजर बन जाएगा, तो लिख दो मेजर। समझ में आया? मजा आया कि नहीं आया? बोलो, फुल धमाल हुआ इस क्वेश्चन में? यस। चलिए अब क्वेश्चन आने वाला है number B, ethyl bromide is heated with silver acetate. देख लेते हैं नंबर बी में क्या बोल रहा है। Ethyl bromide is heated with, ethyl bromide is heated with silver acetate.
देख लो, सिल्वर बोला है ना, सिल्वर, सिल्वर एसीटेट, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखो क्या करेंगे बच्चा, यहां से ए जी, यहां से बी आर, ये टाटा बाय बाय। आंसर क्या बन जाएगा, C H three C double bond O C two H five. यहां से बाहर क्या चला गया, ए जी बी आर बाहर। सर नाम बताइए, इथाइल एसीटेट, चलेगा। यहां पे नाम क्या आएगा, इथाइल ब्रोमाइड। यहां पे नाम क्या आएगा बच्चा, सिल्वर एसीटेट। ये हमारा हो गया प्यारा सा आंसर। बोलो कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई डाउट? एक एक चीज दिमाग की नसों में उतर रहा है। बोर्ड का पेपर है बच्चा, ये कोई लोकल पेपर नहीं करवा रहा हूं, डायरेक्ट बोर्ड का पेपर सीधा यहां पर हो रहा है। यस बोलो पहले, डायरेक्ट बोर्ड का पेपर कर रहा हूं बच्चा, कोई लोकल पेपर नहीं है भाई। चलो कोई भी पेपर करवा रहा हूं। मार्च 2023 का पेपर। सर इसके पहले जुलाई का करवाएगा आपने कभी? बिल्कुल जुलाई का भी पेपर हमने करवा के रखा है, जाकर देखिए हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर, जाकर Live lecture में जाकर देखो, वहां पर दिखाई देगा आपको जुलाई 2023 का पेपर। दो सेट में, मतलब दो बार में हमने पेपर को कंप्लीट किया था। इस पेपर को भी हम दो बार में कंप्लीट करेंगे। आज एक एक सेट ले रहा हूं जो कि सेक्शन ए और सेक्शन बी खत्म हो जाएगा, और गुरुवार के दिन मतलब थर्सडे के दिन जो मेरा रेगुलर लेक्चर होता है उस दिन मैं इसके बचे हुए सेट लेने वाला हूं। ठीक है, चलेगा। नेम लिखना इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नाम लिखना काफी इंपॉर्टेंट होता है। सर अगला क्वेश्चन क्या है, चमचमाता हुआ बहुत इजी क्वेश्चन है। क्या पूछा है, एसिडिक बफर सॉल्यूशन मिलाओ। एसिडिक बफर सॉल्यूशन बताओ, मतलब एसिडिक बफर सॉल्यूशन क्या होता है बच्चा, बोलो। इजी लग रहा है मुझे आंसर, बहुत ज्यादा इजी लग रहा है। जब मैं बोलूंगा एसिडिक बफर सॉल्यूशन तो कुछ तो बताया गया था, अगर एसिडिक वर्ड आएगा तब वीक एसिड लेने का। कुछ याद आ रहा है, ऐसा फीलिंग कुछ आ रही, कुछ आ रही है आपको? ऐसा कभी जमाने में हमने डिस्कस किया था। एसिडिक बफर सॉल्यूशन का मतलब क्या हो गया, it is a solution of weak acid with salt of strong base. कुछ गया दिमाग में, कुछ गया दिमाग में? मैंने क्या बोला बच्चा, सबको समझ में आ रहा है मैंने क्या बोला? बोलो। एसिडिक बफर सॉल्यूशन क्या है मेरा? Acidic buffer solution is the solution in which you are going to take weak acid along with salt लेने वाले, लेकिन वो सॉल्ट किसका बना होगा, स्ट्रॉन्ग बेस का बना होगा, और इनके मिक्सचर को हम बोलते हैं एसिडिक बफर सॉल्यूशन। एक मार्क का प्यारा सा आपका इंफॉर्मेशन होगा, डेफिनेशन होगा, और एक मार्क का आपका सॉल्युबिलिटी और सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट के बीच का रिलेशन होगा PbI2 के लिए। तैयार है सब लोग? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। A solution containing.
A solution containing a solution containing a weak acid and its salt of, फिर से देख ले बच्चा, a solution containing a weak acid and its salt of a of a strong base, it's a salt of strong base is called is called acidic buffer solution, acidic buffer solution. अब इसका एक फॉर्मूला भी होता है, वो भी दिखा देते हैं। The pH of acidic buffer solution is given as the pH of acidic buffer solution is given as, देख लो, the pH of acidic buffer solution is given as, क्या होता था बच्चा फॉर्मूला याद है कि नहीं? P K A plus log to the base ten, याद है कि भूल गए? तो pH equal to P K A plus log to the base ten, जो सॉल्ट होता था वो ऊपर रखने का और एसिड बेस जो भी आएगा वो नीचे लेने का। समझ में आया? ये हमारा प्यारा सा इंफॉर्मेशन देखो यहाँ पर, ये हो गया हमारा प्यारा सा इंफॉर्मेशन। चेक कर बच्चा, ये इतना बोलने का तो एक मार्क मिल गया। बोलो एक मार्क का काम हो चुका है आपका, देख लो एक मार्क का काम हो चुका है, देख लो। ओ मेरे भाई कोई दिक्कत है तो बोल दो, कोई डाउट है तो बोल दो। यस <coughs> मजा आ रहा है? Yes sir. A solution containing a weak acid and its salt of strong base is called acidic buffer solution. The pH of acidic buffer solution is given as this, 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 this. ठीक है, ये हो गया हमारा एसिडिक बफर सॉल्यूशन के बारे में इंफॉर्मेशन। अब पूछ रहा है write the relationship between solubility and solubility product of PbI2। तो हम क्या करेंगे, हम थोड़ा सा इसको आगे लेके जाएंगे। फॉर PbI2 इसको हम तोड़ देते हैं, थोड़ा सा तोड़ेंगे बच्चा तो क्या मिल जाएगा, Pb2 प्लस मिलेगा और I जनरली वन माइनस मिलेगा टू टाइम्स। इस हिसाब से x इक्वल टू वन, देखो इस वैल्यू को हम वन लेते हैं और इसको हम टू लेंगे, ठीक है। तो पहला वैल्यू x का होता है तो x इक्वल टू वन मिल गया और y इक्वल टू टू मिल गया, ठीक है। The relation between.
The relation between solubility and solubility product is given as, the relation between solubility and solubility product, solubility product is given as, is given as, is given as, बोलो तो हम बोलेंगे K S P equal to X का पावर x, Y का पावर y और S का पावर x प्लस y। ये करना है हमको। सर x क्या है? x मेरा वन है, वन का पावर वन, टू का पावर टू और s का पावर वन प्लस टू होगा। आंसर आ गया फोर एस थ्री। ये हमारा बन जाएगा के एस पी। क्या यही रिलेशन है? जी हाँ, इसी रिलेशन की वो बात कर रहे हैं। This is the final relation. बोलो समझ में आया? एक मार्क इसके ऊपर। कोई दिक्कत हो रही किसी को? मजा आ रहा है? मैं उम्मीद कर रहा हूँ कुछ बच्चे जरूर थोड़े से आउट ऑफ ट्रैक जा रहे हैं। यस, टेंथ में नाइन पॉइंट नाइन, यस बहुत बढ़िया भाई गौरव, क्या बात है। लेकिन नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन कुछ ज़्यादा बोल दिया यार तुमने टेंथ में। इतना आता है क्या टेंथ में भी परसेंटेज ninety nine point nine percent? Typing error हो गया लगता है गौरव के साथ में। चलो यहाँ देखो जरा, ये आपका दो मार्क का आंसर, पहला आंसर ये एक मार्क का, दूसरा आंसर ये एक मार्क का, कंप्लीट आपका दो मार्क यहाँ पर मिल चुका है। अगला क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है, क्या है sir? Reaction. What is the action of reagent on ethyl amine? <coughs> बोलो, कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है? क्वेश्चन नंबर नाइन का ए, मुझे तो लग रहा है यार जाना पहचाना सा। इथाइल अमाइन बोले तो C two H five N H two, बोला है क्लोरोफॉर्म मिलाओ। सर ये तो कार्बाइल अमाइन टेस्ट लग रहा है, कार्बाइल अमाइन टेस्ट का फीलिंग दे रहा है। कॉस्टिक पोटास का मतलब है के ओ एच लेना है। देखो क्या होगा यहां पर, सिंपल लग रहा है ऐसे तो। यहां पर के और सी एल बाहर जाएंगे सबसे पहले, के सी एल बाहर चले गए, सी एल यहाँ पे तीन है, तीन से मल्टीप्लाई किया, के भी तीन हो गया, इसको तीन से मल्टीप्लाई किया, तो के और सी एल बाहर जा चुके हैं ऑफिशियली, ठीक है। अब हाँ ये अपने दिमाग में बिठा लो। अब क्या बचा सर? सी बचा। ये सी जाके एन से अटैक कर देगा और ये एच और ये ओ मिलके बन जाएंगे पानी, तो इनको पहले पानी बना दो। अब यहां पर ओ तीन हो गया, इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दो, एच छह हो गया, तीन एच, चार एच, पांच, छह एच। मतलब सर हमारा आंसर एकदम तैयार मोड में है कि C two H five N C बनेगा। इसको हम बोलते हैं इथाइल आइसोसाइनाइड, इथाइल आइसोसाइनाइड बन जाएगा। यहां पर नाम है इथाइल अमाइन, यहां पे नाम क्या है बच्चा? इथाइल अमाइन नाम है। इसका नाम क्लोरोफॉर्म जानते ही हो आप।
बोलो समझ में आया पहला रिएक्शन, मजा आ गया? यस, 93.41 ही थे सर, यस बिल्कुल सही। सोनाली दशमलव ninety three point ninety three point one four एक बार चल जाता है, टेंथ में 96 भी एक बार चल जाता है। 96 बोलेगा तो समझ में आता है बच्चा। गौरव तुम 99.5 बोले थे यार, कुछ ज़्यादा हो गया था जरा, है कि नहीं? के टू सी ओ थ्री कौन बोल रहा है भाई यहाँ पर? आरएनएस बोल रहे हैं के टू सी ओ थ्री, गलत बात है बच्चा, के टू सी ओ थ्री इसमें नहीं आता है, आप गलत कर रहे हो। वो हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन में आता है। यहाँ पर अमाइड लेते थे और उसमें हम मिलाते थे ब्रोमीन और के ओ एच। तुम गड़बड़ कर रहे हो यहाँ पर, घोटाला हो रहा है, मिक्स हो रहा है, मिक्स, मिक्सिंग मत करो। आया समझ में? आया समझ में बच्चा? क्लियर है? कोई कंफ्यूजन? बिल्कुल नहीं सर। नंबर सेकंड बी वाला पॉइंट इथाइल अमाइन, याद करो इथाइल अमाइन में नाइट्रस एसिड क्या बनेगा? अनस्टेबल, आगे पानी मिलेगा तो क्या बन जाएगा? अल्कोहल। ये है मेरा इथाइल अमाइन, इसमें हमने मिला दिया नाइट्रस एसिड, एच एन ओ टू और एच सी एल लेते थे बहुत ही लो टेम्परेचर पर, और किसके प्रेजेंस में? N A N O two plus H C L के साथ, बहुत ही लो टेम्परेचर, लगभग 273 टू 278 केल्विन टेम्परेचर पर। मजा आएगा आपको भी देख के अभी। ये तो समझ में आ गया सर। अब क्या करेंगे, अब इसमें क्या बनता है जरा देखो, C two H five N two C L बन जाता है, C two H five N two C L ethyl diazonium chloride plus यहाँ से एच टू ओ बाहर जाएगा, वो यहाँ पे दो है, दो से मल्टीप्लाई करो, एच मेरा चार हो गया, एक एच, दो एच, तीन, चार, इसका नाम है इथाइल डायजोनियम क्लोराइड। क्या नाम आ गया? इथाइल डायजोनियम क्लोराइड। इसको ही हम अनस्टेबल मानते थे, ड्यू टू दिस अनस्टेबिलिटी इसका नाम है इथाइल अमाइन। एग्जाम में सर ऐसे ही छापना है पूरा, बिल्कुल ऐसे ही छापना है। ड्यू टू अनस्टेबिलिटी जब इसमें हम पानी मिलाते हैं तो बच्चा ये एच सी एल को बाहर फेंक देता है, C two H five O H बन जाता है और एन टू आपका गैस बन के उड़ जाता है। मतलब आंसर बन जाएगा इथाइल अल्कोहल। दो मार्क का आंसर आपके सामने एकदम जबरदस्त तरीके से चमचमा रहा है, देख लो क्या बढ़िया फीलिंग दे रहा है एकदम, है कि नहीं? मजा आ गया। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन, ओ भाई ये क्या सीन है sir? Question number 10 numerical, what is this, what is this, बोलो ये क्या है?
<coughs> जल्दी बोलो। Calculate the standard Gibbs energy change at 25 degree Celsius for the cell reaction. मतलब ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का गिब्स वाला क्वेश्चन है। आपको बताते हुए बड़ी खुशी होगी कि बहुत इजी न्यूमेरिकल है ये, देखने में ऐसा कॉम्प्लिकेशन लग रहा है बट है बड़ा इजी। गिवन डेटा में अगर मैंने बोला ये जो वैल्यू दिया वो तो ठीक है, रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है, तो दिया ही है। आ, आ, चलो लिख लेते हैं थोड़ा सा, काम तो आएगा जैसे ई नॉट सी डी, ठीक है, कितना आ गया भाई, minus zero point four zero three volt, और ई नॉट एस एन जो है minus zero point one three six volt. मज़ेदार क्वेश्चन मैं कहूँगा, ठीक है। अब इसमें फाइंड आउट क्या करना है, डेल्टा जी नॉट स्टैंडर्ड बोला है ना, फॉर्मूला कौन सा लग सकता है यार, देखो फॉर्मूला तो बड़ा सिंपल लग रहा है, delta G naught equal to minus N F E naught cell, नाम तो सुना ही होगा ऐसे फॉर्मूले का, बिल्कुल सुना है सर। अब ई नॉट सेल कहाँ से निकालेंगे, ई नॉट सेल निकालने का भी फॉर्मूला था हमारे पास, E naught E naught cathode minus E naught anode, मतलब E naught reduction minus E naught oxidation, ऐसे समझो आप, ठीक है। अब कौन ऑक्सीडेशन कर रहा है, कौन रिडक्शन कर रहा है, ये सब अभी हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले हमको नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी तो ढूंढना है, बिकॉज यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है भाई, हम कुछ कर नहीं सकते हैं, है कि नहीं, हमको ढूंढना तो पड़ेगा। क्या करेंगे जरा बोलो, हम यहाँ पे एक काम करते हैं, अभी क्वेश्चन ले लेते हैं। सॉल्यूशन चालू हो रहा है मेरा यहाँ पर, रेडी है सब लोग? यस सर। पहला क्वेश्चन देखो क्या दिया है, सी डी जो है ना मेरा सी डी टू प्लस बन जा रहा है, मतलब सी डी को अगर हम रिलीज करेंगे तो सी डी टू प्लस बनेगा, दो इलेक्ट्रॉन लूज हो जाएगा। और उसके केस में जब हम एस एन टू प्लस लेंगे बच्चा, तो ये दो इलेक्ट्रॉन लेकर क्या बन जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन लेकर ये नॉर्मल एस एन बन जाएगा। तो मैं ये देख पा रहा हूँ कि दो दो इलेक्ट्रॉन का यहाँ पर यूज हो रहा है, और जब इसको मैं सॉल्व करूंगा तो सी डी, अच्छा ये ऊपर वाला इक्वेशन दिया है, सॉरी माय फॉल्ट, मुझे लगा शायद ये सिर्फ ये दिया है आयन के रूप, सेल नोटेशन दिया है। एक मिनट जरा, ये पहले से दिया है बच्चा, इक्वेशन पहले से दिया हुआ है। तो कितने इलेक्ट्रॉन यूज होंगे बोलेंगे, सोल्यूशन में लिख लो, सिंस एन इक्वल टू टू और F equal to nine six five double zero coulomb, ये ऐसे रख लो, सिंस एन इक्वल टू टू, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन दो हो रहा है, देखो टू प्लस है, टू प्लस है, तो इलेक्ट्रॉन दो यूज हो रहा है, और F nine six five double zero है। फ्रॉम formula number one बोलो क्या होगा, E naught cell equal to E naught reduction minus E naught oxidation. Sir E naught reduction का मतलब जिसका रिडक्शन हो वो पहले, तो जीरो से प्लस टू बन गया, मतलब सीडी का ऑक्सीडेशन हो रहा है और एसएन का रिडक्शन हो रहा है, तो एसएन को पहले लिखना पड़ेगा। एसएन का वैल्यू है minus zero point one three six minus of minus बन जाएगा माइनस फोर पॉइंट जीरो, मतलब वही जीरो पॉइंट इस तरह से आ जाएगा। अब क्या करेंगे सर, अब देखो यहाँ पे क्या करने वाले, ध्यान से देख बच्चा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे तो फोर जीरो थ्री हमारा जो है, दूसरा मार्कर ले लेता हूँ मैं समझाने के लिए। तो फोर जीरो थ्री जो है ना बच्चा हमारा zero point four zero three ये प्लस में आ जाएगा और जीरो पॉइंट वन थ्री सिक्स जो है हमारा माइनस में आ जाएगा। तो सर तेरह में से छः गया सात आएगा, कोई दिक्कत नहीं, तेरह में से छः गया सात आएगा। यहाँ पे सर क्या बचेगा जरा बोलो, यहाँ पे बच जाएगा नौ, नौ में से जाएगा तो छः बचेगा, यहाँ पे बचेगा तीन, तीन में से एक गया तो दो बचेगा और ये हो गया जीरो। तो आंसर कितना आ गया, आंसर कितना आ गया बोलो जरा। तो आंसर हमारा आ जाएगा, देखो जरा, ये ई नॉट सेल है तो फाइनली आंसर आ जाएगा E naught cell equal to zero point two six seven volt. ये मेरा पहला आंसर आ गया, अभी मेन आंसर नहीं आया, पहला आंसर आया। फ्रॉम फॉर्मूला नंबर वन नहीं है, टू है, सॉरी, फ्रॉम फॉर्मूला नंबर टू कर दो, ठीक है, फ्रॉम फॉर्मूला नंबर टू है बच्चा। कोई डाउट है किसी को कहीं पर भी? यस, कोई डाउट है किसी को भी कहीं पर भी? ओ मेरे भाई ओम, पढ़ाई पे ध्यान देना बच्चा, टाइम पास करके किसका ही भला हुआ है, इधर ध्यान दे जरा पढ़ाई पे अच्छे से। देख जरा, सीडी का वैल्यू दिया है, यस सर, एसएन का वैल्यू दिया है, मैंने लिख दिया। डेल्टा जी चाहिए, डेल्टा जी का फॉर्मूला है minus N F E naught cell. E naught cell निकालने का फॉर्मूला है, नंबर सेकंड फॉर्मूला ले लो, ये नंबर फर्स्ट है, इसको नंबर वन दे दो, इसको नंबर टू दे दो, ठीक है। तो फ्रॉम फॉर्मूला नंबर टू हमने ई नॉट सेल निकाल लिया। अब ये ई नॉट सेल हम इसमें डाल सकते हैं फॉर्मूला नंबर वन में। एन एफ हमको यहाँ पे पता दिया है पहले से, हमको मालूम है मतलब। तो फ्रॉम फॉर्मूला नंबर वन ले लो। अब क्या बोलेंगे, फ्रॉम फॉर्मूला वन क्या होगा बच्चा, delta G naught equal to N F E naught cell. Clear है? Yes sir. Minus two nine six five double zero into plus में आंसर है zero point two six seven, zero point two six seven. एक काम करते हैं, इसका दो जीरो इसको ट्रांसफर करते हैं तो ये बन जाएगा minus two into nine six five into twenty six point seven बन जाएगा। अब मल्टीप्लाई करते हैं, दो पच्चीस दस, जीरो करेगा एक, दो छक्के बारह, एक तेरह को तीन करेगा एक, दो नौ अठारह, एक उन्नीस, ये माइनस में ये आ गया, इसमें 26.7 को मल्टीप्लाई कर दो, यही आपका प्यारा सा आंसर आ जाएगा। यहाँ पे करके देख लेते हैं भाई क्या आ रहा है, जरा देख लो क्या करेंगे। 1930 इंटू टू सिक्सटी सेवन, जीरो सात का इक्कीस को एक करेगा दो, सात नौ तिरसठ चौंसठ पैंसठ को पाँच करेगा छः, सात कम सात छः तेरह, जीरो छत्तीस अठारह को आठ करेगा एक, छः नौ चौवन एक पचपन को पाँच करेगा पाँच, छः कम छः पाँच ग्यारह, जीरो दो तीन छः दो नौ अठारह को आठ करेगा एक, दो एक कम दो एक तीन, जीरो एक आठ पाँच तेरह को तीन करेगा एक, पाँच तीन आठ एक नौ नौ छः पंद्रह को पाँच करेगा एक, आठ दो दस एक ग्यारह को एक करेगा एक, तीन दो पाँच। देखते चलो अब क्या करेंगे सर, एक प्लेस पे डेसिमल लगा दो, मतलब हमारा राइट राइट आंसर जो है बच्चा, राइट राइट जो आंसर आएगा five one five three one point zero, मतलब फाइनली डेल्टा जी नॉट, जो डेल्टा जी नॉट है बच्चा, वो हमको यहाँ पर निकालने का मौका मिल रहा है। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है सबको? यस, चीज़ें दिखाई दे रही हैं एकदम अच्छे से। कोई दिक्कत है किसी को? चेक कर लो जरा एक बार, पहले समझा दो, कहीं पर कोई कंफ्यूजन है तो बोल दो मुझे। चीज़ें एकदम आसान हो रही है। कितना आ गया बच्चा? Five one five थ्री वन, ये हमारा डेल्टा जी नॉट आ चुका है। This is my delta G naught. Check कर लो जरा एक बार, स्टार्टिंग से देख बच्चा, सारे बच्चे एक बार फिर से देखो जरा, स्टार्टिंग से देखो पहले क्या बोल रहा है। Calculate the standard Gibbs energy change, calculate the standard Gibbs energy change. क्या है बच्चा गिब्स एनर्जी चेंज में? तो सॉल्व करने पर हमको क्या मिल रहा है गिब्स एनर्जी चेंज के अंदर, जरा चेक करो। तो हमने क्या किया बच्चा, पहले सी डी का वैल्यू दिया है, ई नॉट एस एन का वैल्यू दिया है, डेल्टा जी बोला निकालने के लिए। डेल्टा जी का फॉर्मूला होता है delta G N F E naught cell, सही बात है। और फिर जैसे हम इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करने के लिए हमको ई नॉट सेल चाहिए। ई नॉट सेल का फॉर्मूला यहाँ पे दिया है, E naught reduction minus E naught oxidation. मैंने E naught reduction minus E naught oxidation में ई नॉट रिडक्शन मतलब एस एन रिडक्शन कर रहा है और कैडमियम ऑक्सीडेशन कर रहा है। पुटअप किया हमको आंसर का zero point six two seven. कोई डाउट कहीं पर भी? यस सर, नेगेटिव साइन है कि नहीं है जरा देखना पड़ेगा, रुको जरा। नेगेटिव साइन था ना बच्चा पहले से, तो वो रखना पड़ेगा, वो है पहले से। देख लो ये नेगेटिव साइन आपका जाने वाला नहीं है, नेगेटिव साइन के साथ आंसर आएगा। तो five one five three one, check करो पहले, कोई ऐसा है जो कंफ्यूज हुआ तो बता दो मुझे, कहीं पर भी किसी भी एंगल में आप कंफ्यूज हुए तो बोल दो। चेक कर बच्चा, इतना क्या आ गया बच्चा, एनर्जी किसमें आती है, जूल में कि किलो जूल में? सर जूल में आती है, इसको जूल दिखा दो, कैपिटल जे। और अगर मैं इसको हज़ार से डिवाइड कर दूं, अगर मैं क्या करूं, इसको हज़ार से डिवाइड कर दूं, देखो जरा, अगर मैं किसी भी एंगल से इसको हज़ार से डिवाइड करता हूँ, चलो इसको ज़रा ईजी कर लेता हूँ, तो हमारा डेल्टा जी देख लो, तो हमारा डेल्टा जी नॉट जो है minus five one five three one joule आ गया, ठीक है। देयर फोर कर दो, किलो जूल कर देते हैं, छोटा वैल्यू हो जाएगी थोड़ी सी, एक दो तीन, मतलब आंसर आ जाएगा minus fifty one point five three kilo joule. ये हमारा एकदम फाइनल आंसर आ सकता है। सर जूल किलो जूल कैसे पता चला? एनर्जी है ना बच्चा, देखो यहाँ पे पीछे जरा पढ़ो, पीछे पढ़ो क्या लिखा है, standard Gibbs energy, standard Gibbs energy, याद रखना Gibbs is a energy, simple, standard Gibbs energy, energy मतलब जूल, एनर्जी मतलब बच्चा जूल। समझ में आया? कोई डाउट है कहीं पर भी किसी को भी? यस, न्यूमेरिकल पर वीडियो बनाओ ना बच्चा। हमारा कौन है भाई ये? राम राज धूमल बच्चा, आप हमारा स्मार्ट पीडीएफ तक पहुंचे नहीं, इसका मतलब स्मार्ट पीडीएफ में हमने सारा कंसेप्ट दे दिया है, one shot lecture, detail lecture, महा revision, numerical series, important question, smart PDF में सब दे दिया बच्चा। तो रामराज धूमल, अगर आपको स्मार्ट पीडीएफ मिली होगी तो आपको न्यूमेरिकल सीरीज भी मिल चुका होगा, पूरा न्यूमेरिकल सीरीज हमने करवा के रखा है वहां पर, जितना करवाया उतना घिस डालो, कहर मचा दोगे उतने में तुम। अब रहा नंबर, क्वेश्चन नंबर, अरे ये नौवां नंबर था कि दसवां नंबर था? हाँ दसवां खत्म हो गया, अभी ग्यारह नंबर चल रहा है हमारा। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है सर ये? Write the chemical reaction for preparation of glucose from sucrose. Sucrose से ग्लूकोज कैसे बनाते हो बताओ। Write the structure of D ribose, ribose का भी स्ट्रक्चर बनाना होगा हमें। चलिए इजी रिएक्शन लग रहा है हमें। प्रिपरेशन ऑफ ग्लूकोज, आंसर में देख लो जरा, प्रिपरेशन ऑफ ग्लूकोज, तैयार हैं आप लोग? यस सर। क्या होता है बोलो जरा। सर सुक्रोज का formula C twelve H twenty two O eleven, इसमें पानी मिलाने का एसिड के प्रेजेंस में खत्म, या सिर्फ H प्लस लिया तो भी चलता है, ठीक है। सिर्फ अगर ऊपर आपने ऐसा H प्लस लिख दिया तो भी कोई दिक्कत नहीं, डाइल्यूट ही लेते हैं हम लोग। इसका नाम है सुक्रोज, यहाँ पर आंसर बन जाएगा C six H twelve O six, यहाँ पर बन जाएगा C six H twelve O six, यहाँ पर आ जाएगा ग्लूकोज, यहाँ पर नाम आ जाएगा ग्लूकोज, यहाँ पर नाम आ जाएगा फ्रुक्टोज। चलेगा, ये हमारा कंप्लीट आंसर हो जाएगा। चेक कर बच्चा, मज़ा आ रहा है एकदम, लग रहा है वाह क्या बात है। ये पहला कंसेप्ट खत्म हो गया, एक मार्क का आंसर था। स्ट्रक्चर ऑफ डी राइबोज बताओ कैसे बनेगा। यहाँ पे टाइटल डालो स्ट्रक्चर ऑफ डी राइबोज।
Structure of D ribose. Ribose में कितने कार्बन होते हैं बच्चा? सर राइबोज तो पाँच कार्बन वाला होता है, ऐसा मुझे लग रहा है। अच्छा पाँच कार्बन वाला है तब टेंशन नहीं, पाँच कार्बन लेना ना आपको। देखो यहाँ पर क्या करोगे, इस तरह से बना लो, ये ले लो, पहला कार्बन है आपका सी एच ओ एक, ये देखो एक दो दो तीन चार और ये पांचवा कार्बन। अब क्या करेंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच, ये हो गया मेरे लिए डी राइबोज। बोलो समझ में आया? ये हमारा ट्रिक जो था ना बच्चा नॉर्मल, उसको फॉलो करना है, जो हमने अल्डोजेस कीटोजेस के लिए ट्रिक दिया हुआ था। यस और नो? क्या बात है भाई सुजल, अगला क्वेश्चन एकदम रेडी पोजीशन में लेके पेपर लग रहा है। अगला क्वेश्चन है define extensive property, calculate the work done during the expansion of two moles of an ideal gas from 10 decimeter cube to 20 decimeter cube at 293 298 in vacuum. चलो पहले हम बात करेंगे एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होता है। एक ऐसी प्रॉपर्टी जो अमाउंट ऑफ मैटर के ऊपर डिपेंड करती है। याद है कि नहीं, थर्मोडायनेमिक्स का ये प्रॉपर डेफिनेशन आपने पढ़ा था, याद है सबको? कुछ कुछ याद है सर, वही यहां पर फोड़ना है। क्या बोलेंगे? The property which depends upon, बोलो, the property which depends on amount of matter. Amount of matter मतलब कितनी संख्या में हमारे पास मैटर के अमाउंट हैं, उसी को हम यहाँ पे क्या बोलेंगे बच्चा, उसी को हम यहाँ पर बोलने वाले हैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। समझ में आया? चीजें आसान हो रही है एकदम, कोई डाउट है चेक करो जरा। The property which depends upon the amount of matter, एक मिनट जरा, amount of matter full stop लगा क्या? नहीं, अच्छा जरा फुल स्टॉप लग गया। अमाउंट ऑफ मैटर फिर से देख लो, the property which depends on amount of matter present in a system.
present in a system is called extensive property, is called extensive property. Example क्या होंगे सर? कोई भी आप अमाउंट से रिलेट जो करता होगा वो आप ले सकते हो, जहां पर हम मोल की बात करते होंगे, ठीक है, जहां पर अमाउंट, मास, वॉल्यूम, ठीक है, ऐसे लोग जहां पर मास हो सकता है, अमाउंट की बात कर सकते हैं, वॉल्यूम की बात कर सकते हैं, इंटरनल एनर्जी भी एक अमाउंट होता है, इंटरनल एनर्जी ले सकते हैं, ये सारे उसके एग्जाम्पल्स हो जाएंगे। बोलो समझ में आया? मजा आया बच्चा? यस और नो? यस, क्या बात है, क्या बात है। चलिए यहां तक कोई डाउट है सर? अगला क्वेश्चन है न्यूमेरिकल। अरे वो न्यूमेरिकल नहीं रे बच्चा, टाइम पास किया तुम्हारे साथ, तुम्हारे साथ टाइम पास किया, तुम समझ नहीं पा रहे हो। पूछा है कि वर्क डन निकालो, तो बोलने का work done equal to zero, bracket में since it is a vacuum. समझेगा, एक मार्क मिल गया इसके ऊपर ही, खत्म। ये कॉमेडी था तुम्हारे लिए, जोक ऑफ द डे था आज का। सर हम तो सॉल्व करने बैठे आएंगे। इधर देखना बच्चा, वैक्यूम बोला है, याद है फ्री एक्सपांशन, जब भी वैक्यूम आ गया तो सीधा वर्क डन जीरो हो जाता है। ये कितना इजी क्वेश्चन पूछा था, तुम सोच लो अब, अब तुम सोच लो कितना इजी क्वेश्चन पूछा था, समझने वाले इसको फोड़ दिए होंगे इस क्वेश्चन को। यस, अगला question, write the reaction of formation of nylon six comma six. Reaction बोला है तो बहुत सिंपल होने वाला है, सिक्स कॉमा सिक्स। तो हम लेने वाले हैं हेक्सामिथिलीन डायअमाइन, ये है मेरे पास हेक्सामिथिलीन डायअमाइन। हमारे शक्ति बैच वाले बच्चों को ये सब बड़ा मुंह पे याद हो हो गया होगा शायद, क्योंकि ये सब हमने भी रिसेंटली ख़त्म किया। और दूसरा है एडीपिक एसिड। इन दोनों को पहले मैं मिलाऊंगा आपस में, बढ़िया तरीके से मिलाऊंगा। नाम क्या है सर? हेक्सा, इसको एन टाइम ले लो, इसको एन टाइम ले लो, हेक्सामिथिलीन डायअमाइन लिख दो पूरा। इसको क्या बोलेंगे? एडीपिक एसिड बोलेंगे। क्या बोलेंगे बच्चा? एडीपिक एसिड बोलेंगे। पहले इन दोनों को मिलाएंगे। तो यहाँ पर होता क्या है आपको समझा दूं जरा मैं, पेपर के पैटर्न में, एग्जाम में आपको एरो एरो नहीं दिखाना है, बट ये पता होना चाहिए कैसे कहाँ जा रहा है। जब ये यहाँ जाएगा तो बच्चा ये क्या बन जाएगा, ये भाई साहब बन जाएंगे एन एच थ्री जो कि प्लस चार्ज है इस तरह से, ठीक है। ये देखो C H two six time, ये बन जाएगा N H three no doubt plus के रूप में, ये बन जाएगा ओ ओ सी।
यहां पर है C H two four times, इस तरह से माइनस माइनस कर दो। सर इसको बोलेंगे क्या, ये भी एन टाइम बन गया, जिसको बोलेंगे नायलॉन सॉल्ट बन गया भाई ये। अब सही मायने में ना हम इसका पॉलीमराइजेशन करते हैं, आया समझ में? हम किसका पॉलीमराइजेशन करेंगे बच्चा, इसका पॉलीमराइजेशन करेंगे। मतलब सर आप कहना चाह रहे हो कि हम नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स को तोड़ेंगे? जी हाँ, नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स को हम क्या करेंगे बच्चा, यूज करने वाले। चलो दिखाता हूं मैं आपको कैसे, दिमाग चलाओ जरा। अब इसका हम करेंगे पॉलीमराइजेशन। क्या करेंगे बच्चा, पॉलीमराइजेशन करने वाले। देखो जरा, एरो लगा लो, लगभग मैं इसका करने वाला हूं पॉलीमराइजेशन लगभग 553 केल्विन के आसपास। तब इसमें से n टाइम्स ऑफ एच टू ओ बाहर जाएगा, मतलब कई बार पानी बाहर जाएगा। कैसे बाहर जाएगा? यहाँ से एच टू, देखो यहाँ से एच टू, यहाँ से ओ बाहर, यहाँ से एच टू, यहाँ से ओ बाहर, दिखाई दे रहा है? तो ऐसे केसेस में जब यहाँ से एच टू, यहाँ से ओ बाहर जाएगा और यहाँ से एच टू, यहाँ से ओ बाहर जाएगा, तब ये जो प्रोडक्ट बनेगा ना बच्चा, वो कुछ ऐसा बनेगा। देखो फाइनल आंसर है, एन एच थ्री में से सिर्फ एन एच बचेगा, ये बच गया मेरा एन एच। फिर आगे आएगा सी एच टू, ध्यान से देखते चलो, सिक्स टाइम, फिर आगे आएगा एन एच। अब ये ओ चला गया बाहर, तो यहाँ पर सिर्फ सी डबल बॉन्ड ओ बचेगा। आगे है सी एच टू चार बार, फिर आगे है सी डबल बॉन्ड ओ, और ये हमारा आंसर बन जाएगा। That is called as nylon six comma six. बहुत प्यारा आंसर, बहुत प्यारा आंसर। देखो जरा, ऐसा लग रहा है वाह, यस बोलो कोई दिक्कत बच्चा? नंबर तेरह क्वेश्चन यहाँ पे खत्म हो चुका है। एक ही क्वेश्चन है, दो मार्क का डायरेक्ट आंसर रहेगा। अब नंबर चौदह और लास्ट क्वेश्चन, क्योंकि इसके बाद सेक्शन सी शुरू हो जाएगा, तो मैं सेक्शन सी नेक्स्ट टाइम लूंगा मैं, ठीक है, फर्स्ट डे के दिन। तो ये लास्ट क्वेश्चन आज के लिए। जो बच्चे बोल रहे हैं ना सर लेक्चर कब खत्म होगा, कब खत्म होगा, ये ले बच्चा, एक क्वेश्चन में दो पूछ पूछा रहता है तो लिखना है क्या तरीका कैसा होगा, लाइक क्वेश्चन बारह, एक क्वेश्चन में अगर दो क्वेश्चन पूछा है बच्चा तो पहला क्वेश्चन लिखो, एक दो लाइन छोड़ के फिर उसके नीचे दूसरा क्वेश्चन लिखो। कुछ आपको नंबरिंग नहीं करनी होती बिकॉज नंबरिंग दिया ही नहीं रहता है। यस चलेगा, कोई दिक्कत, कोई doubt? Draw the structure of, draw structure of the following compound like chloric acid and structure पूछा है सिर्फ। जैसे 14 में ए बोला है तो आप ए टाइटल डाल दो, लिख दो क्लोरिक एसिड। अगर जहीं जहां पे नंबरिंग नहीं दिया है वहां पर पहला क्वेश्चन करो, उसके नीचे दूसरा क्वेश्चन कर दो, खत्म। क्लोरिक एसिड पता है किसको बोलते हैं? एच सी एल ओ थ्री को बोलते हैं क्लोरिक एसिड। अब इसको तोड़ दो, खत्म, ज्यादा कुछ करना ही नहीं बच्चा, तोड़ना है बस आपको, स्ट्रेट फॉरवर्ड। इसको क्या करेंगे, ब्रेक कर दो। सर कैसे? एक सी एल के ऊपर तुम खुद दिमाग चलाओ कि एक सी एल है मेरे पास और उसके पास कितना अटैचमेंट है बच्चा, जरा चेक करो। सर एक सी एल के ऊपर काफी अटैचमेंट दिख रहे हैं, कितने? ये देख बच्चा, यहां देखो H C L O three है तो एक सी एल के ऊपर तीन अटैचमेंट दिख रहा है सर मुझे, तो मैं ऐसे तोड़ सकता हूं क्या, एक सी एल है, तीन अटैचमेंट ले लेता हूं, एक दो तीन। पहले समझ लो आप सी एल कितना बॉन्ड बनाता है वो भी पहले समझो। एक सी एल कितना बॉन्ड बना सकता है, एक बना सकता है, तीन बना सकता है, पांच बना सकता है, लेटेस्ट लेटेस्ट सात बना सकता है। क्या ये बात आपको मालूम है? क्या ये बात आपको मालूम है? कोई दिक्कत बच्चा कहीं पर भी किसी को भी चेक करो पहले, क्या ये कंसेप्ट आप सबको मालूम है कि कैसे बनता है ये? यस और नो? आपने सुना होगा कहीं ना कहीं। यस, चलिए दिखाता हूं मैं आपको। एक सी एल एक तीन पांच सात बनाएगा। सर इसमें तो कौन सा फिट बैठेगा? कोई भी फिट बिठा दो जो आपको लग रहा है कि हो जाएगा। तो चलो मैं आपको दिखाता हूं कैसे हो सकता है। देख बच्चा ध्यान से, अगर मैं बोलूं कि एक सी एल के ऊपर मैंने एक एच लगा दिया और यहां पर अगर मैंने डबल बॉन्ड लगा दिया, क्या ये क्लोरिक एसिड बन सकता है? एक दो तीन चार पाँच, छः करो, उसमें से मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है? यस सर हो रहा है। और साथ में ओ की वैलेंसी भी पूरी होनी चाहिए। आप ऐसा नहीं कर सकते कि भाई तुक्के में सर ओ की वैलेंसी पूरी नहीं हो रही है, बाकी सी एल की वैलेंसी परफेक्ट पूरी हो रही है, वो नहीं चलेगा, वो यहां पे नहीं चलेगा। तो आपको ओ की वैलेंसी भी पूरी करनी है। मतलब मुझे समझ में आ गया कि एक सी एल के ऊपर, एक सी एल के ऊपर, ध्यान से सुनो जरा, एक सी एल के ऊपर पांच बॉन्ड बन रहे हैं। तो जरा इसको मैं जरा सेट कर लेता हूं कि एक एच, उसके ऊपर एक सी एल, उसके ऊपर दो ओ आएंगे और वो इस तरह से बॉन्ड बन जाएंगे। मतलब ये हमारा हो गया, सॉरी तीन बॉन्ड है ना, तीन है ना, तो एक और लगा दो यहाँ पे, ठीक है, इस तरह से ये हमारा आंसर हो जाएगा chloric acid. Number A answer खत्म। अब नंबर नेक्स्ट वाला जो पूछा है पेरोक्सी डाइसल्फ्यूरिक एसिड, पहले तो फॉर्मूला आना चाहिए, पेरोक्सी डाई सल्फ्यूरिक एसिड। मैं आपको बता रहा हूं बड़ा सिंपल तरीका, H two S two O eight ये होता है फॉर्मूला। दो एस ले लो, दोनों को इस तरह से जोड़ दो दो ओ से, और एक एस के ऊपर तीन ओ लगा दो, एक ओ, दो ओ, तीन ओ, एक ओ, दो ओ, तीन ओ। जब ये डबल जोड़ेंगे तो ये पेरोक्सी बन जाएगा, और साथ में ओ एट है तो तीन ओ यहाँ पे, तीन ओ यहाँ पे, छः और ये दो आठ हो जाएंगे। अब दो एच बोला है तो आपकी मर्जी, यहाँ पर एक एच लगा दो, एक एच यहाँ पे लगा दो, और ओ की वैलेंसी जैसा हम जानते हैं कि डबल बॉन्ड के रूप में जाएगी, तो डबल बॉन्ड के रूप में जाने दो। आप यहाँ पे बॉन्ड लगाओ मतलब उससे फर्क पड़ने वाला नहीं है। यहाँ पर ओ एच लिख दो, कोई तकलीफ नहीं है।
This is the whole structure of peroxy disulphuric acid. कोई ऐसा है जो बेहोश हो रहा है तो बोल दो मुझे, कोई ऐसा है जो बेहोश हो रहा है तो बोल दो। ओ मेरे भाई जल्दी से बोल दो, कोई दिक्कत है तो। यस, कोई कंफ्यूजन? चीजें एकदम क्लीन हो रही है बच्चा। यस, देख लो यहां पर यह हमारा सेशन खत्म हो रहा है। Chloric acid, peroxy disulphuric acid, मजा आ गया? यस और नो? तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि जितने भी बच्चे यहां पर जुड़े हुए हैं हमारी डबल एसी आर्मी, वो इस वीडियो को अपने दोस्तों मित्रों यारों तक फैलाएंगे, क्योंकि हमने मार्च 2023 का जो क्वेश्चन नंबर 1 है वहां से लेकर क्वेश्चन नंबर 14 तक पूरा खत्म कर लिया। मतलब सेक्शन ए सेक्शन बी हमने ऑफिशियली पूरा खत्म कर लिया। मैक्सिमम आंसर हमने आपके सामने एकदम live में करके दिखाया है। भाई देखो इसका आंसर कैसे होता है, क्या पॉसिबिलिटी है इसके आंसर की। यस, मजा आ गया। तो ऐसे ही खूबसूरत सा जो आपका प्यार है, सपोर्ट है, बना के रखो इस चैनल के ऊपर और अपने दोस्तों मित्रों यारों में जल्दी जल्दी शेयर करो। और अगर आप इस चैनल पे पहली बार हो, पहली बार इस चैनल को देख रहे हो, तो भाई इसे कर लो जल्दी से सब्सक्राइब, क्योंकि इसके ऊपर बहुत कुछ आना बाकी है। ठीक है, मिलते हैं ऐसे ही खूबसूरत से सेशन में, तब तक के लिए बाय एवरीवन, बाय। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। चलो बाय।